चलिए भाई, we are live. Voice confirm करिए, मेरी आवाज़ आ रही है? क्विकली बता दो। चलिए भाई, तो सेशन की करते हैं शुरुआत। और जैसा कि आप सभी को बताया कि 7 डे का हम लोगों का पैक चल रहा है। इस 7 डे के तहत हम लोगों ने MS office का मेगा सेशन, जिसमें हमने वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट के तीनों के तीनों के हमने जो वर्जन्स वाले थे डाउट वो, और साथ ही साथ में रिबन, टैब्स, ग्रुप, इन सब की बात कर ली थी। Then उसके बाद पहला Maha Revision सेशन हुआ था जिसमें हमने रीडिंग कंप्रहेंशन और जनरल अवेयरनेस की बात करी, तो ये ऑलरेडी हो चुका है। Then इसके बाद आगे जाएंगे तो आगे जाने पर हमने MS office का कंप्लीट Maha Revision किया। लगभग 200 प्लस क्वेश्चंस थे, इसके PDF भी आपको मिल गए। इसके बाद हमने CPCT का मैथ्स रीजनिंग का क्लास किया ऑन डिमांड, जिसको मैथ्स रीजनिंग में प्रॉब्लम आती है। इसका दूसरा सेशन भी हम लोग आज कर चुके हैं। कल हमने कंप्यूटर सिस्टम का नेटवर्क इंटरनेट का कंसेप्ट वाले जो क्वेश्चंस थे उनको देखा था। आज हमें बात करनी कंप्यूटर सिस्टम। आज हो सकता है कि सेशन अगेन 2 से 2 घंटे का तो मिनिमम जाना ही जाना है, शायद 2.5 घंटे का भी जा सकता है, ठीक है, क्योंकि आज नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हैं। बट अगर आप PDF से प्रैक्टिस करेंगे तो भाई कुछ क्वेश्चन लीव हो के समय कम हो जाएगा। लेकिन भाई मैं आप लोगों से एक चीज़ कहना चाहता हूँ, वो ये है कि मैंने आपको Maha Revision के लिए PDF provide की, PDF के लिए एक लिंक प्रोवाइड किया है, बट फिर भी कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो हर क्लास के बाद उनके पास ऑलरेडी लिंक है Maha Revision की, फिर भी वो मैसेज करते हैं, पता है किस चीज़ के लिए, कि सर PDF दे दो। अब एक बात बताइए, जब मैंने स्टार्टिंग में आपसे बोला था कि जिस क्लास में आपको जो Maha Revision के सेशंस होंगे उनका एक ही लिंक रहेगा और उसी लिंक में सारे PDF मिलेंगे, फिर भी आप लोग क्यों बार बार उसी मैसेज को दोहरा रहे हैं कि सर पीडीएफ भेजो, आप लिंक को विजिट करके नहीं देख सकते। मतलब रोज रोज का जो झंझट था मैंने उससे निपट के आपको एक लिंक दिया था जिसमें सारे पीडीएफ अपलोड होंगे। फिर भी आपको करना है मैसेज, सर इसका पीडीएफ नहीं मिला, इसका नहीं मिला। देखो तो सही, लिंक देखेंगे नहीं, मैसेज कर देंगे भाई। फिर कहते हैं सर रिप्लाई नहीं करते। रिप्लाई कहाँ से करो भाई, आप खुद की ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे, सामने वाले से चाह रहे हो कि वो अपनी ड्यूटी पूरी कर दे। टिट फॉर टैट होता है भाई, ठीक है ना, जैसा आप करोगे वैसा ही तो मिलेगा, अदरवाइज कैसे काम चलेगा भाई। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए भाई, अब पर्सनल मैसेज करना बंद कर दीजिए, पर्सनल मैसेज करना बंद कर दो, अदरवाइज आपको पता है कि आपके साथ क्या होगा। ठीक है, आप डाउट है किसी का तो वो बता दो, किसी का डाउट है तो भाई वो बता दीजिए, अदरवाइज आपको कोई मैसेज करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, डाउट है तो लिखो। चलिए, तो मैं बिना समय गवाए सीधा पीडीएफ ओपन कर लेता हूँ। बाकी किसी का कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप अपना डाउट लिख देना, मैं सीधा पीडीएफ ओपन कर ले, नो डाउट। हाँ जी, ब्लॉक हो जाएंगे। सर आपकी क्लास अच्छी रहती है भाई, धन्यवाद। अगर अच्छी रहती है तो उसे अच्छे से ले भी लिया करो भाई, ठीक है। चलिए, तो पीडीएफ ओपन कर लिया है मैंने, व्यू करा देता हूँ आप सभी को। चलिए, पीडीएफ आपके सामने रिप्रेजेंट हो गया है, पीडीएफ आपके सामने आ गया है। चलिए, आपकी इस महा रिवीजन में मैंने हर टॉपिक के कुछ रिवीजन पॉइंट भी डाले हैं, तो आप लोग जैसे अगर आप देखोगे ना, आज के महा रिवीजन जो है ना कंप्यूटर सिस्टम, इसमें कंप्यूटर फंडामेंटल वाला जो पार्ट है ना, जैसे जनरेशन, टाइप, आर्किटेक्चर, इनकी बात करेंगे, पेरिफेरल एंड Memory, इन सब के, यानी आज सबसे बड़ा लेक्चर मतलब MS office के बाद होगा। दूसरा ये है कि इसके बाद फिर एक ही लेक्चर बचा है आपका सॉफ्टवेयर वाला, जो कि हम कल करेंगे, ठीक है। चलिए, तो पहले बात करते हैं कंप्यूटर जनरेशन की। तो जो आप जिनको लगता है कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस या फिर कैसे आते हैं, तो यहाँ पर मैंने वही किया। देखो कंप्यूटर जनरेशन का कंप्लीट थ्योरी है, इसी टेबल में हो जाता है। उसके बाद इसका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हमें क्वेश्चंस कर रहे हैं, क्वेश्चंस आप क्विकली बता दीजिए। क्वेश्चंस करने तो उसी रास्ते पर हम जाएंगे जिस रास्ते पर हमें चलना है भाई, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्विकली कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिख दीजिए। मैं बिना समय गवाए सीधा क्वेश्चंस कराऊंगा। और हाँ भाई, जो क्वेश्चन छोड़े जाते हैं ना उनको पीडीएफ से आपको करना होता है, और अगर आपके पीडीएफ से आपसे नहीं बन रहे हैं तो भाई दूसरे दिन आप मैसेज कर दो या फिर मुझे व्हाट्सएप कर दो कि सर Maha Revision 4 का कंप्यूटर जनरेशन का क्वेश्चन नंबर 5 हमसे नहीं बना, तो मैं बता दूंगा, ठीक है ना। मैं क्वेश्चन इसीलिए छोड़ता हूँ क्योंकि एक ही कंसेप्ट के 2 से 3 क्वेश्चन होते हैं, तो एक मैं करा देता हूँ, बाकी फिर आपको करनी होती है। तो उससे अच्छा आप पीडीएफ से कर लो जिसमें सारी चीज़ें दी हुई हैं। अदरवाइज लाइव में मैं करा देता हूँ, मुझे कोई इशू नहीं है। बट कुछ स्टूडेंट की मतलब रिक्वेस्ट थी कि सर आप थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन हमारे लिए छोड़ दिया करें, तो फिर मैंने इस बार वैसे आप पुराने अगर Maha Revision देखोगे तो मैं एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ता हूँ, बट इस बार आप लोगों ने डिमांड करी तो फिर मैंने छोड़ना स्टार्ट कर दिए। अब मना कर दोगे तो मैं नहीं छोड़ूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं। चलिए क्वेश्चन है कि थर्ड पीढ़ी के कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी कौन सी थी? थर्ड पीढ़ी की, तो थर्ड पीढ़ी में हमें पता है पहली में कौन सी वैक्यूम ट्यूब, दूसरी में कौन सी ट्रांजिस्टर, तीसरी में कौन सी आईसी, चौथी में कौन सी माइक्रो प्रोसेसर। बता दो भाई answer option number third. Question number second भी कर दो अगर आपने कर दिया है। सेकंड भी करो। मैग्नेटिक ड्रम स्टोरेज के लिए किस में यूज होता है? मैग्नेटिक ड्रम हमारा स्टोरेज के लिए हम किस में यूज करते हैं? सर आप करवाते हो वो याद रह जाते हैं हमें, हम खुद से करते हैं वो भूल जाते हैं। अच्छा कोई दिक्कत नहीं भाई, तो आप हिंट कर दिया करो दूसरे दिन आके कि सर ये क्वेश्चन करा दीजिए, मैं।
आवाज़ स्लो के लिए फ़ोन आया है, सर आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। चलिए मैंने आवाज़ कमेंट कर दिया करो भाई, आप कमेंट कर दोगे तो फिर मैं बढ़ा देता हूँ। अभी मैं बोल ही थोड़ा सा नहीं रहा हूँ, अभी बोल नहीं रहा हूँ, जैसे डेली बोलता हूँ ना वो दहाड़ने वाली आवाज़ में, ठीक है। चलिए आप बोल दिया करें भाई कमेंट बॉक्स में, कोई दिक्कत नहीं, इशू नहीं है। अभी थोड़ी मेरी जो वॉइस है ना थोड़ी डाउन भी है, मैंने लाउड नहीं किया है। लाउड बोलूँगा रिदम बन जाएगा, रिदम। और रिदम क्यों नहीं बनाया अभी बीच में बताऊंगा, स्टार्टिंग बताओगे तो आप बोलोगे कि अच्छा नहीं है। चलिए तो थर्ड आप लोगों ने कर दिया, सेकंड हो गया, थर्ड सेम है। देखो पहला क्वेश्चन था उसका अपोजिट हो गया थर्ड वाला। क्यों? पहले क्वेश्चन में पूछा था कि किस जनरेशन की कौन सी टेक्नोलॉजी है, यहां पर पूछा है टेक्नोलॉजी का नाम दे के जनरेशन पूछ लिया, सेम कंसेप्ट है। यहां पर पूछा है कि आईसी किस जनरेशन में हमारी टेक्नोलॉजी यूज होती है, तो आपको पता है थर्ड में होती है, तो थर्ड वाला आपको दिक्कत नहीं आएगा, थर्ड वाला आपको दिक्कत नहीं आएगा। साउंड दिक्कत है क्या अभी बता दो, कुछ लोग कह रहे हैं साउंड का इशू है, आप लोग कमेंट करिए। चलिए अगर हम क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ें, 4 और 5 जस्ट लाइक एक ही कंसेप्ट पर है। 4 कह रहा है कि इनमें से कौन सी लैंग्वेज हाई लेवल प्रोग्रामिंग में नहीं आती। दूसरा 5 वाला है कि कौन सी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। आप सभी को याद हो तो हमने जब जनरेशन पढ़ी थी तो जनरेशन में हमने टाइम पीरियड टेक्नोलॉजी डिवाइसेस के अलावा हमने कंप्यूटर की जनरेशन को ही, कंप्यूटर की लैंग्वेज को भी जनरेशन में डिवाइड किया था। जैसे पहली में हमारे पास मशीन लैंग्वेज थी, दूसरी में असेंबली, तीसरी में हाई, चौथी में स्क्रिप्टिंग और पांचवी में नेचुरल, ठीक है ना। नहीं सर साउंड क्लियर है भाई, नो सर सही है साउंड। नहीं अभी एक स्टूडेंट का फ़ोन आया था क्लास के बीच में, वो कह रहे थे सर आवाज़ कम आ रही है, मैंने सोचा बढ़ा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, बढ़ा। चलिए हाई लैंग्वेज नहीं है, assembly is the correct answer. क्यों? क्योंकि ये सेकंड आती है और हाई लैंग्वेज हमारी थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज है, तो आंसर ये होगा। स्क्रिप्टिंग नहीं है, इसका मतलब है कि वो थर्ड जनरेशन में स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। स्क्रिप्टिंग में देखोगे तो पर्ल आपकी हो जाएगी, पर्ल, तो option number third is the correct answer. Question number 5 का थर्ड और 4 का फोर्थ, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत परेशानी नहीं, आगे करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 और 7 दोनों स्क्रीन पर हैं। 6 और 7 हमने आईसी पढ़ा था, आईसी हमारा थर्ड जनरेशन में आया था, तो थर्ड आईसी के संबंध में कौन सा प्रयोग नहीं किया जाता? एसएसआई स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन बिल्कुल होता है, पीएसआई में डाउट है, एमएसआई मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, VLSI तो आपको पता है होता ही होता है, क्योंकि इस आईसी को हम LSI large scale integration, VLSI हमें पता है कि इसे हम माइक्रो कहते हैं, माइक्रो प्रोसेसर। और अल्ट्रा लार्ज हमारा पता है ULSI होता है। यानी कौन कौन से? SSI, MSI, LSI, VLSI, VLSI, ठीक है ना, टोटल 5 हो जाते हैं। तो इसमें तो देखो SI तो पता है स्केल इंटीग्रेशन है, लेकिन S for small, M for medium, L for large, V for very, U for हमारा अल्ट्रा लार्ज, ठीक है भाई। तो आंसर हो जाएगा option number second is the correct answer. Micro programming start with generation, micro programming हमारे किस जनरेशन में स्टार्ट हुई थी? तो जहां पर कंप्यूटर का डेवलपमेंट हुआ था माइक्रो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड वही होगा, क्योंकि ये माइक्रो प्रोग्रामिंग है, इसका मतलब प्रोग्रामिंग कहाँ से आई थी? हाई लेवल वाली। तो हाई लेवल का विकास हुआ था थर्ड जनरेशन के अंदर, तो आंसर थर्ड ही हो जाएगा। तो आंसर थर्ड ही हो जाएगा, जैसा कि आप कमेंट बॉक्स में लिख रहे हैं। भाई सेशन अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दो जल्दी, ठीक है, नहीं बाद में कर देना, कर जरूर देना। चलिए अगला क्वेश्चन है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड एक रेंज में याद रखना, पर्टिकुलर मत समझ। जैसे 1946 से पहली जनरेशन का एरा है, 1959 से 1965 सेकंड का है, ये थर्ड का है, ठीक है ना, ये फोर्थ का है। पूछा किसका है सर? फोर्थ का पूछा, तो ऑप्शन ऑफ फोर्थ करेक्ट होगा। सर मॉक टेस्ट सारे लेते हैं, पासिंग मार्क्स आते हैं, क्या है? हाँ मॉक टेस्ट सारे लीजिए, मॉक टेस्ट खुद ही बता देंगे भाई। अगर मॉक टेस्ट में जैसे सपोज नंबर कम आ रहे हैं तो नंबर को सुधारो। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि सर हमारे नंबर नहीं बढ़ रहे, भाई बढ़ेंगे एक दिन। अब आप सोच रहे हैं कि पहला लगाया दूसरे में अपने आप बढ़ जाएं, ऐसा नहीं होगा। जरूरी थोड़ी है कि मैंने पहला मॉक टेस्ट बनाया उसी के आधार पर दूसरा बनाऊं, उसके कंसेप्ट अलग हो सकते हैं। तो नंबर कम ज़्यादा हो ये ज़्यादा टेंशन नहीं है। हाँ अगर जो नंबर आने वो एक्चुअल में आपके नंबर हैं तो उसकी डीलिंग के लिए आपको वो नंबर सही करने। कैसे? सपोज that आपके 30 नंबर आए तो बाकी 45 कहाँ गए, उनके पीछे भागो, उनको सही करो, ठीक है। भले ही आपके दूसरे टेस्ट में नंबर नहीं बढ़े, कोई दिक्कत नहीं, अगेन उन गलतियों को ढूंढो, आप गलती सुधारो। जितनी ज़्यादा गलती सुधारोगे उतनी एक्यूरेसी आएगी और नंबर बढ़ जाए। लेकिन हमारी दिक्कत क्या है कि वही है ना कि दूध पीते ही वही फुर्ती आ जाए, भाई ऐसा थोड़ी है। जो बरसों से पी रहे हैं उनके साथ फिर क्या होगा भाई, आप एक बार में ही फुर्ती ले आएंगे तो कैसे काम चलेगा।
सही बात है ना। चलिए, बाइनरी लैंग्वेज को किस नाम से जाना जाता है? तो बाइनरी मशीन लैंग्वेज होती है, क्योंकि बाइनरी लैंग्वेज को ही हमारा कंप्यूटर समझ पाता है और कंप्यूटर की लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज, जिसे हम लो लेवल लैंग्वेज भी कहते हैं। तो ऑप्शन सीधा 9 का फर्स्ट आ रहा था, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलिए वो कौन सा हमारे पास डिवाइस है जिसका विकास चार्ल्स बेबेज जी ने किया था? क्विकली बता दीजिए। डिफरेंस इंजन का, पास्कलाइन का, या फिर ENIAC का, या पंच कार्ड। ठीक है, चलिए मॉक टेस्ट कहाँ मिलेंगे? मॉक टेस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना, मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। मॉक टेस्ट एक ऐसे टास्क है मेरे नज़रिए से जिन्हें मैंने पावर ऑफ मॉक टेस्ट का नाम दिया है। वो इसीलिए क्योंकि अगर मॉक टेस्ट में आप क्वालिफाई हो रहे हो तो डेफिनेट हो जाओगे, लेकिन अगर आप हो रहे हो या नहीं हो रहे तो इस चीज़ को तो आपको पता चल ही रहा है, साथ ही साथ में आपसे गलतियां क्या होने वाली हैं वो गलतियां सारी पता चल जाती हैं। ठीक है ना। जैसे ही कल बरसात होगी तो आपको अगर पहले ही पता चल जाए तो क्यों ना छतरी लेके जाएंगे आप लोग, समझ रहे हैं। तो ऐसे ही आपको डील पहले ही बता दिया जाता है कि ये भाई दिक्कत है, अगर सुधार लोगे तो काम हो जाएगा, अदरवाइज आप फंस के पूरे चांसेस रहेंगे, फंसने के आपके पूरे चांसेस, क्योंकि दिखा रहा है भाई, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 11 और लास्ट है हमारे पहले कंसेप्ट का, जिसमें हमने कंप्यूटर जनरेशन की बात करी है। The processor speed of third generation, third generation में प्रोसेसर की स्पीड कितनी थी? तो चलिए, milli micro nano pico, milli micro nano pico, milli पहले में, माइक्रो थर्ड और फोर्थ। ये पहली जनरेशन का, दूसरी जनरेशन का, तीसरी का, फोर्थ का। पूछा किसका? थर्ड का। आंसर क्या लगाएंगे? ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, तो पहला कंसेप्ट क्लियर। अब हम आगे बढ़ते हैं, दूसरे कंसेप्ट की बात करते हैं, टाइप ऑफ कंप्यूटर। आपको पता है टाइप ऑफ कंप्यूटर कितने पड़े से? सर टाइप ऑफ कंप्यूटर को हमने दो टाइप से डिवाइड किया था, एक तो डेटा हैंडलिंग, दूसरा बेसिस ऑफ साइज, साइज के आधार पर। पता अच्छी बात क्या है कि मैंने इसी पीडीएफ में आपकी इनकी डेफिनेशन भी लिख दी है, एनालॉग क्या है, डिजिटल क्या है और हाइब्रिड क्या है। ठीक है, इनके एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं। बाकी आपका जैसे micro computer, mini, mainframe, super work station, इन सब की बहुत अच्छे से बात की, लेकिन हमें करना है क्वेश्चन, हम सीधे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है भाई। ठीक है, सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? सबसे मोस्ट पावरफुल भाई, मोस्ट पावरफुल जब आता है तो हमें एक ही नाम नजर आता है, वो भी सुपर। इसमें डाउट मुझे नहीं लगता है कि किसी एक सिंगल स्टूडेंट को भी हो। सुपर मतलब सबसे ताकतवर। तो ये पहला क्वेश्चन तो आप लोग कर जाओगे, पहले में दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन आपको दूसरा करके बताना है। क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर आमतौर पर बड़े साइज Storage capacity, processing power भी बड़ी होती है, बड़े पैमाने पर कंप्यूटिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है। यानी साइज में बड़ा, स्टोरेज भी बड़ा, प्रोसेसिंग पावर भी बड़ी और यूज भी हम लार्ज के लिए करते हैं। ठीक है, देखो पीडी पता है पर्सनल डिस्टेंस होता है, ये हमारा नहीं जाएगा। माइक्रो कंप्यूटर छोटा होता है, माइक्रो कंप्यूटर छोटा होता है और माइक्रो को ही हमने सिंगल यूजर नाम दिया था, लेकिन माइक्रो से बड़ा मिनी होता है, मिनी से बड़ा मेन फ्रेम होता है। मिनी और मेन फ्रेम में क्वालिटी थी कि हमारे पास मिनी और मेन फ्रेम दोनों के दोनों मल्टी यूजर थे, लेकिन मिनी एक पर्टिकुलर एरिया के लिए यूज, जैसे कॉलेज में यूज करना है। वहीं अगर आप मेन फ्रेम की बात करें तो यूनिवर्सिटी में यूज करना है, तो वहां पर इसका हम लोग यूज करते थे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ठीक है भाई, यस सर, क्लियर नहीं दिख रहा भाई, क्लियर नहीं दिख रहा है भाई, मैंने पढ़ दिया है क्वेश्चंस भाई, मैंने क्वेश्चंस आपकी मदद के लिए पढ़ दिया है, लिख दिया। ये लिखो, लार्ज साइज, स्टोरेज भी बड़ा है, प्रोसेसिंग पावर भी बड़ी है। आप पढ़ते हैं एंड लिखा है, यहाँ पर क्या है, सिर्फ एंड he तो है, एंड he तो छिप रहा है, वो मैंने पढ़ के बता दिया था, वो मैंने आपको पढ़ के बता दिया था भाई। चलिए आगे चलें, Question number third, question number third, which of the following single user, single user है जिसे हम घर में और ऑफिस में यूज करते हैं। सुपर बिल्कुल नहीं, मेन फ्रेम बिल्कुल नहीं, मिनी बिल्कुल नहीं, micro is the correct answer, क्योंकि सुपर होता है पावरफुल, घर में यूज होगा नहीं। मिनी और मेन फ्रेम हमारे मल्टी यूजर होते हैं, तो उसके साथ तो आप जा ही नहीं सकते, सिंगल यूजर पहले ही लिखा है तो माइक्रो करेक्ट हो जाएगा। सही बात है ना सर? क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, वेरी गुड। हर प्रकार के क्वेश्चंस रखें और ये वो क्वेश्चंस हैं जो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में पहले से आ चुके हैं या फिर उनकी वैरायटीज हैं, ठीक है ना। यानी यहां से आपके PYQs, कुछ लोग ये कहते हैं ना कि सर हमने प्रीवियस पेपर लगा ली, भाई प्रीवियस पेपर आप लगाओगे ना तो बहुत सारे पेपर्स आप नहीं लगा पाओगे, लेकिन मैं आपको इस प्रकार से पढ़ाता हूं कि आपके PYQs के साथ साथ मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी हो जाते हैं। जब आप PYQs लगाओगे तो रिपीटेड क्वेश्चन बार बार आपको मिलेंगे, तो फिर दिक्कत हो जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पर हर प्रकार के क्वेश्चन करा देता हूँ, इसीलिए maha revision के सेशंस ऐसे होते हैं कि एक बार पूरा का पूरा 75 क्वेश्चंस का आपका जो सिलेबस है पूरा रिवाइज हो जाता है। सबसे अच्छी बात है इसमें आपको PDF provide हम लोग करते हैं कि इनकेस आप अगर वीडियो नहीं देख पाते तो PDF की मदद से भी आप इन्हें रिवाइज कर सकते हैं। लेकिन PDF के लिए आपके पास ऑलरेडी एक सिंगल लिंक है गूगल ड्राइव की, उसी में सारे maha revision के PDF upload होंगे। जैसे अभी हमारा फोर्थ वाला है, बाकी दो हुए, तीन हुए, वो सारे अपलोड कर दिए गए हैं, तो वहां से आप विजिट करिएगा। अगर किसी के पास इन PDF का लिंक नहीं है तो सिंपल व्हाट्सएप पर मैसेज छोटा सा करना है कि सर हमें maha revision का PDF दे दो, मैं आपको भेज दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा लेट रिप्लाई आएगा, एक दो अभी आप करोगे, हो सकता है रात में रिप्लाई ना कर पाऊँ, सुबह कर दूँ, लेकिन मिलता ज़रूर है आपको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number 4, to access main frame. Main frame और सुपर कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए हम टर्मिनल का यूज करते हैं, पहला ही करेक्ट था जो कि आप लोगों ने लगाया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, डेडिकेट कंप्यूटर क्या है? डेडिकेट मतलब वह कंप्यूटर जो एक पर्सन के लिए, वह कंप्यूटर जो किसी एक पर्टिकुलर टास्क के लिए है, वह कंप्यूटर जो एक प्रकार के सॉफ्टवेयर को डिफाइन करता है, वह कंप्यूटर जिसका मतलब है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो डेडिकेट का मतलब एक पर्टिकुलर टास्क के लिए बना है, डेडिकेट का मतलब एक पर्टिकुलर टास्क के लिए बना है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट होगा भाई, ठीक है, सेकंड करेक्ट हो जाएगा। आज मैं बहुत अर्ली मॉर्निंग उठ गया था, बहुत ही ज़्यादा अर्ली मॉर्निंग, और आज तो क्लास से पहले इच्छा ही नहीं हो रही थी कि क्लास लेनी चाहिए, क्योंकि बॉडी बिल्कुल गवाही नहीं दे रही, बिल्कुल भी, मतलब टूट चुकी है, क्योंकि समथिंग समथिंग ये टाइम है, इस टाइम पर आज गुड मॉर्निंग हो गई थी, ठीक है ना, और सोने का वक्त था दिस, यानी आज सिर्फ और सिर्फ आप समझ सकते हैं सिर्फ मैंने इतनी नींद ली है। तो अभी मैंने आपका मॉक टेस्ट का रिकॉर्डिंग भी करा है, जो 6 नंबर का मॉक टेस्ट था उसका रिकॉर्डिंग करा था सॉल्यूशन का, तो और भाई यहीं से मैंने काम स्टार्ट कर दिया, मतलब क्योंकि मुझे पता था 6 वाला मॉक टेस्ट देना था, ट्रांसलेशन रात में नहीं कर पाया था, इसलिए मैंने मॉर्निंग में उठ के किया, तो इतना वक्त लगा, तो इसीलिए लग रहा था। बट अभी क्लास में आके ऐसा लग रहा है कि एनर्जी फुल है, कहो तो मैं 12 बजे तक क्लास ले सकता हूँ, इतनी एनर्जी आ गई। जब आपके साथ कनेक्टिविटी होती है ना तो उसका इंटरेस्ट ही कुछ और तो होता है। आप कुछ स्टूडेंट के मैसेज भी आते हैं, सर आप वक्त बहुत लेते हैं, मैं क्या करूं, जब आपके साथ क्वेश्चंस के साथ डील होता है ना तो मुझे वक्त का पता ही नहीं चलता, स्टार्ट टाइम तो रहता है, एंड कब हो जाता है बिल्कुल पता नहीं चलता। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 है, डैश पोर्टेबल डिवाइस। पोर्टेबल का मतलब क्या है? आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। जो इनपुट कमांड और डेटा के लिए स्टाइलस, यानी जो मेरे हाथ में ना स्टाइलस या पेन का यूज करता है। सर ये क्या है? Tablet PC. Tablet PC is the correct answer. Tablet PC लगाएंगे ना, क्योंकि टैबलेट या फिर टच स्क्रीन पर हम लोग यूज करते हैं स्टाइलस का। मैंने स्टाइलस का यूज क्या बताया था, आप आगे भी पढ़ोगे स्टाइलस के बारे में, आप स्टाइलस के बारे में आगे भी पढ़ेंगे। स्टाइलस क्या होता है? टच स्क्रीन और ग्राफिक टैब। ये मेरे पास ग्राफिक टैबलेट है, छोटा सा, बड़ा भी है लेकिन मैं छोटा पसंद करता हूँ चलाना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर है हमारे पास 7, 7 और 8 दोनों स्क्रीन पर, दोनों को 1 बाई 1 बता दो।
Which of the following would not be consider as a portable computer? Portable computer में इसे कंसीडर हम लोग नहीं करते, मतलब एक जगह से आप दूसरी जगह नहीं ले जा सकते, एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते। सर वो तो हमारा कंप्यूटर ही है, वो भी कौन सा, पीसी, जिसे हम डेस्कटॉप कहते हैं। डेस्कटॉप को हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते। ये बहुत आसान सा सवाल है। क्वेश्चन नंबर 8 इसी के सिमिलर है कि सबसे छोटा साइज क्या है। डीपी है हमारे पास, नोटबुक है, डेस्कटॉप है, पीसी, टैबलेट पीसी है, या फिर देखो पीडीए सबसे छोटा होता है। पीडीए हमारे पास सबसे छोटा सिस्टम यूनिट होता है। नोटबुक नहीं, पीडीए सबसे छोटा होता है। PDA personal digital assistant, PDA का फुल फॉर्म याद रखना। पीसी का तो पता ही है, पर्सनल कंप्यूटर होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट हो जाएगा 8 का आंसर। क्वेश्चन नंबर 9 बता दो। क्वेश्चन नंबर 9, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखे जाते हैं कि निम्नलिखित में से किस कंप्यूटर का उपयोग बड़े इंस्टीट्यूशन एंड गवर्नमेंट एजेंसी जैसे बैंक, रेलवे आदि द्वारा बहुत बड़ी मात्रा में डेटा को संभालने के लिए किया जाता है, यानी बड़े लेवल पे यूज करना है भाई। तो work station just like a PC होता है, तो ये तो नहीं होगा। और माइक्रो कंप्यूटर हमारा सिंगल यूजर होता है, तो ये तो होगा ही नहीं। मिनी कंप्यूटर हमारे पास मल्टी यूजर होता है लेकिन छोटे लेवल पर होता है, तो mainframe is the correct answer. Mainframe is the correct answer. Mainframe is the correct answer, क्योंकि बड़े लेवल पे बात हो रही है तो मेन फ्रेम। अगर मिनी की बात करें ना, मिनी मल्टी के साथ साथ छोटे लेवल पे यूज होता है, यही इसकी क्वालिटी है, यही इसकी क्वालिटी है। क्वेश्चन नंबर 10 बता दो, इनमें से कौन सा कंप्यूटर है जिसका उपयोग वैज्ञानिक मतलब साइंटिफिक सिमुलेशन, ग्राफिक, ठीक है ना, dynamic calculation, nuclear energy research, electronic design, analysis of geographical data. तो नाम पढ़ते ही आपको नजर आ रहा होगा, जब साइंटिफिक और रिसर्च दोनों की बात आ रही है, यानी साइंटिफिक सिमुलेशन या फिर रिसर्च की बात आ रही है, तो सीधा हम सुपर के साथ चले जाएंगे, सीधा हम सुपर के साथ चले जाएंगे। सुपर बहुत ही पावरफुल होता है। ये जो वर्क यहाँ पर डिफाइन किए गए ये मोस्ट ऑफ the case में पावरफुल ही वर्क है, तो इसीलिए हमें इनको डिफाइन करना होगा। अगला हमारे पास कंसेप्ट है कंप्यूटर के कंपोनेंट। अगर कंपोनेंट समझ में आ गए तो ये मान के चलना पूरा फंडामेंटल आपका हो गया है, ठीक है। चलिए पहला ही क्वेश्चन है इस कंप्यूटर कंपोनेंट में हम लोग सीपीयू के साथ साथ मदरबोर्ड और इसके टाइप के कंपोनेंट, मतलब मदरबोर्ड और इसके टाइप्स के साथ साथ हम कंपोनेंट की भी बात करते हैं। मेन अगर आपको याद हो, जब हमने कंप्यूटर सिस्टम पढ़ा था तो सिस्टम में हमारे पास सीपीयू के अलावा मदरबोर्ड के कंपोनेंट थे।
अगर वो कंपोनेंट समझ में आ जाते तो कोई दिक्कत नहीं आती। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा टर्म भी हैं, जैसे हमारा कंप्यूटर बसेस है, हमारे पास सीपीयू का शेड्यूलिंग है, जिनको अलग से हमने कैटेगराइज किया है, तो उनके क्वेश्चंस भी करेंगे। बट इसी स्पीड से अगर हम चलते रहे तो क्वेश्चन बहुत अच्छे से हो जाए। अभी तक हमने एक क्वेश्चन नहीं छोड़ा है, तो इसी स्पीड से चलिएगा आप, जैसे मैं चल रहा हूँ। कोशिश करूंगा मैं आपके साथ स्पीड मेंटेन कर पाऊँ, ठीक है, तो फिर सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, दिक्कत नहीं, विद इन 2.5 आवर्स के अंदर, ठीक है। चलिए, micro processor memory important component, किसके कंपोनेंट? सिस्टम यूनिट, क्योंकि हमारे कंप्यूटर सिस्टम के तो आउटपुट इनपुट के नहीं है, ये हमारे पास डिवाइस के कंपोनेंट है जो कि जिसे हम कंप्यूटर सिस्टम कहते हैं। यहाँ पर सिस्टम यूनिट लिखा है तो सही है। सर मैथ्स से डर लगता है, मैथ्स के क्वेश्चन सिर से ऊपर जाते हैं। अगर मैथ्स से आपको डर लगता है तो मैथ्स के लिए मैंने स्पेशल सेशन लिया, आप मुझे मैसेज कर देना, मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उसे एक्सेस कर लेना आप लोग। हाँ जी, क्लास में ठीक है ना। चलिए आगे चलें, क्वेश्चन नंबर, हाँ मैं भैया आपके लिए डर के लिए तो ले रहा हूँ, आप 6 में से 6 तुक्का लगाते हो, मैं 2 से 3 क्वेश्चन आपको खुद दे के जा रहा हूँ, उनको आप सॉल्व करो, बाकी को तुक्का लगाओ, क्योंकि पर्टिकुलर CPCT के लिए मैं मैथ्स नहीं सिखाता, आप भी जानते हैं। लेकिन हाँ इतना करा देता हूँ कि आपसे क्वेश्चन नहीं रहेंगे। आप ये कहोगे मुझे 6 में से 6 दे दो, कोशिश करेंगे भाई, लेकिन आपको समय देना होगा। मैथ्स नहीं आता फिर भी कोशिश करेंगे, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, आप जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, डैश सभी सिस्टम कंपोनेंट को जोड़ता है और इनपुट और आउटपुट डिवाइस को कंप्यूटर सिस्टम यूनिट के साथ कम्युनिकेट करने की अनुमति देता है। यानी वो स्टेशन जहां पर सारी गाड़ियां क्या करती हैं सर, रुकती हैं। So motherboard is the correct answer. Option number second लगा दिया होगा आपने। मॉक टेस्ट कहां से खरीदें भाई? अभी एक स्टूडेंट फोन कर रहे थे, क्लास से बाद में पूछ लोगे तो अच्छा है, क्योंकि भाई मेरा पर्सनल नंबर है, मैं क्लास ले रहा हूँ तो उठाऊंगा बीच में, बट कोशिश करें क्लास के बाद आप जो पूछोगे मैं बता दूंगा, इशू नहीं, लेकिन क्लास का लॉस मत करो। चलिए, ग्राफिक्स के साथ हमें परफॉर्मेंस को मैनेज करना है और इन्हेंस करना है या फिर इंक्रीज करना है, तो which of the following is used along with the CPU। CPU के साथ हम किसका यूज करें जिससे हमारी ग्राफिक की परफॉर्मेंस मैनेज हो जाए और इनहेंस या फिर इंक्रीज हो जाए। तो ALU का तो नहीं करेंगे, साउंड कार्ड का करेंगे नहीं, क्योंकि ग्राफिक्स मतलब होता है इमेज, और इमेज के लिए हम GPU का यूज करते हैं जिसे हम graphical processing unit. Mock test के लिए कौन सा ऐप है? ऐप नहीं है भाई, वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक है, वेबसाइट है, वहां से होगा, ऐप नहीं है, माफी चाहते हैं, ऐप नहीं है, हमने बनवाया नहीं है, है हमारा ऐप अलग, CPCT run नहीं करते उस पर। Which of the following hardware is the internal component of the computer, यानी हमारे कंप्यूटर सिस्टम का इंटरनल पार्ट है और वो भी हार्डवेयर है भाई। अच्छी बात है कि चारों के चार ऑप्शन हार्डवेयर हैं। अगर आप देखो इंटरनल है मतलब आंतरिक पार्ट, तो हमारा कीबोर्ड, DVD और मॉनिटर ये एक्सटर्नल पार्ट है, लेकिन इंटरनल में हमारा मदरबोर्ड चला जाए। क्यों? क्योंकि यहीं पर सारी चीजें रखती हैं। देखो कमलेश, मॉक टेस्ट 7 आपका सुबह आ जाएगा, ठीक है, सुबह आ जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर वर्क चल रहा है, उसके कुछ क्वेश्चंस रह गए, आधे क्वेश्चंस बचे, फिर ट्रांसलेशन बचा है, तो कल मिल जाएगा आपको 7। क्वेश्चन नंबर 5 है, CPU और Memory के उपयोग को कहाँ देखा जा सकता है? मतलब हमारे CPU का हम कितने परसेंटेज यूज कर रहे हैं, Memory का कितना साइज हम लोगों ने यूज किया है, इसे हमें चेक करना है। तो कहाँ पर मिलेगा आपका? तो चार ऑप्शन है आपके पास, task manager, computer, my computer, window explorer और इंटरनेट। देखो इंटरनेट एक्सप्लोरर आपका ब्राउजर है जो कि वेब पेज को दिखाएगा, और विंडो एक्सप्लोरर आपका फाइल एंड फोल्डर का हिरार्की स्ट्रक्चर होता है, हिरार्की मॉडल होता है जो कि हमें ट्री फॉर्म में रिप्रेजेंट करता है, तो ये भी नहीं होगा। My computer, जैसे आप विंडो एक्सप्लोरर को ओपन करते हो तो my computer open होता है, तो वो सिमिलर है दोनों टाइम, तो जब सिमिलर है तो इन दोनों में से तो होगा नहीं। टास्क मैनेज, जितने भी टास्क को मैनेज करना है, टोटल कितने मॉक टेस्ट है भाई? 10 मिलेंगे। टोटल कितने हैं? 10 मिलेंगे। कल 7वां मिल जाएगा, बाकी 2 और मिल जाएंगे, ब्रह्मास्त्र हो जाएगा, टोटल 10 हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो टास्क मैनेजर अगर आपको पता है तो टास्क मैनेजर की शॉर्टकट की भी बता दो, टास्क मैनेजर की शॉर्टकट की बता दो। और इस टास्क मैनेजर में हमारे टास्क मैनेजर के साथ साथ आपने CPU और Memory का परफॉर्मेंस तो देखा ही, यानी हमारे CPU का परफॉर्मेंस कितने परसेंटेज है, Memory का साइज हम लोग कितना यूज कर रहे हैं, इसके अलावा डिस्क का साइज कितना यूज किया है, वाईफाई की स्पीड कितनी है, हमारा GPU किस परफॉर्मेंस रेट से चल रहा है, ये हमारे मतलब परफॉर्मेंस हमें मिलती है। साथ ही साथ में प्रोसेसिंग को कंट्रोल करना, जिसे हम टास्क भी कहते हैं, उनको कंट्रोल करना और नए टास्क को क्रिएट करना, ये सारा काम हमारा इस टास्क मैनेजर में आता है, जो कि लिखा भी है टास्क मैनेजर, टास्क को मैनेज करता है भाई। क्वेश्चन नंबर 6 और 7 दोनों स्क्रीन पर है। 6 बता दीजिए, which part of the CPU perform add, subtract, divide, multiply and logical operation। आपको याद हो तो CPU के हम लोगों ने 3 पार्ट पढ़े थे, कौन कौन से सर? ALU था, CU था और रजिस्टर। ये हमने 3 पार्ट पढ़े। अगर इनके साथ डील किया हो तो register is a memory storage unit in CPU, और CU just like a manager होता है जो कि इंचार्ज होता है सभी ऑपरेशन को मॉनिटर करने का, ठीक है। वहीं अगर आप ALU की बात करें, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, यानी अर्थमेटिक और लॉजिकल दोनों के दोनों ऑपरेशन को परफॉर्म करता है हमारा ALU। अब ALU जब हमने पढ़ा था तो उसके साथ साथ हमने मशीन साइकिल देखी थी, और उस मशीन साइकिल के हमारे पास 4 स्टेप थे, याद है? वो 4 स्टेप याद रखना, अभी क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। हाँ, और रजिस्टर्ड के जितने भी आपने इंपॉर्टेंट रजिस्टर पढ़े हैं, चाहे तो AC हो, PC हो, MBR हो, IR हो, IR के अलावा TR हो, ये सभी पढ़े थे, तो इनके पर विशेष ध्यान देना इस सेशन के लिए जरूरी है। इस क्वेश्चन का तो आंसर थर्ड है जो कि आप लोगों ने किया है। CU नहीं होगा, CU manager है, ये कोई काम नहीं करता। CU किसी कंपनी में जैसे मैनेजर होता है वो कोई काम नहीं करता, सिर्फ मैनेज करता है। ALU हमारा लेबर है भाई, जैसे हम लोग काम करते हैं वैसे करता है भाई। क्वेश्चन नंबर 7 है लॉजिकल ऑपरेशन। लॉजिकल ऑपरेशन कौन करता है सर? अगर आपको क्वेश्चन नंबर 6 समझ में आ गया तो आप 7 अपने आप कर देंगे। फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट, रिस्टोर, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है भाई। हाँ जी, आगे question number 8, question number 8, which of the following generate various control signal to control the function unit of the system। मतलब हमारे सिग्नल को कंट्रोल करना, हमारे फंक्शन यूनिट में किस प्रकार से काम करना है उनको, तो ये सब हमारे जो मतलब फंक्शन यूनिट जो काम कर रहा है, जो ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, उसके द्वारा जितने भी सिग्नल जनरेट होते हैं उनको कंट्रोलिंग की बात हो रही हो। कंट्रोलिंग की बात हो, कंट्रोल यूनिट ना बोलें तो ऐसा हो ही नहीं सकता भाई। CU is the correct answer. Controlling की बात हो रही है, कंप्यूटर सिस्टम के फंक्शन यूनिट को कंट्रोल करने के लिए वेरियस सिग्नल को क्या करता है, जनरेट करता है भाई। आगे है क्वेश्चन नंबर 9, ये क्वेश्चन अब शायद ना आए, बट कंसेप्ट को डिफाइन जरूर करेगा। क्वेश्चन नंबर 9 क्या है? डैश सिस्टम का मुख्य उद्देश्य कंप्यूटर का उद्देश्य इंपोर्टेंट डिवाइस जैसे सीपीयू, ग्राफिक कार्ड के आसपास जो हीट जनरेट हो रही है, जो गर्म हवा जनरेट होती है, उसको क्या करना है सर, मतलब क्या बोले, नष्ट कर देना है, खत्म कर देगा। देखो SMPS की बात करें, पावर सप्लाई है, तो क्या पावर सप्लाई से हीट मतलब जो जनरेट हुई वो हट जाएगी? नहीं। और रैम Memory है तो यहाँ से नहीं होगा। अब देखो CPU AC, CPU में एयर कंडीशन होता है, एयर कंडीशन हमारे घरों गाड़ियों में लगा रहता है, CPU में नहीं लगता, तो इसीलिए ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। हीट सिंक है, ये जो हीट सिंक होती है ना, यही हमारी हीट को ऑब्जर्व करता है। Option number 3 is the correct answer. यही मेन कंसेप्ट है इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन कंप्यूटर की सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का एक कंपोनेंट है जो कि प्रोसेसर के संचालन को निर्देशित करता है? प्रोसेसर के संचालन समझते हैं, प्रोसेसर के जो परफॉर्मेंस होते हैं, जो उसके ऑपरेशंस होते हैं, जो हमारे ऑपरेशंस होते हैं सीपीयू, उनको क्या करता है? चलिए क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा? ऑपरेट को निर्देश करता है, मतलब ऑपरेट परफॉर्म नहीं करता, सिर्फ देख रेख करेगा। तो देख रेख में हमारा सीयू आता है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। सीयू आएगा देख रेख के संबंध में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 बताओ, क्वेश्चन नंबर 11 बताओ, निम्नलिखित में से कौन सा रजिस्टर्ड Memory में स्टोरेज प्रोग्राम में स्टोरेज इंस्ट्रक्शन का ट्रैक करता है, यानी keep track the instruction store in the program store in a memory. Memory के अंदर जो स्टोर प्रोग्राम है उसके इंस्ट्रक्शन को ट्रैक करने का काम करेगा। AC, PC, address register, index register. ये आपको जरूर याद रखना है, ये आपको जरूर याद करना है।
पीसी के बारे में हमने क्या पढ़ा है sir? Program counter. Program counter क्या करता है sir? That hold the address of the next instruction to be read from the memory after the current instruction is to be executed। मतलब करंट में जो हमारा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहा है उसके बाद हमारे पास जो इंस्ट्रक्शन लोड होगा उसके एड्रेस को कंटेन करना, एड्रेस को होल्ड करना, ये हमारे पीसी का काम है, जिसे हम प्रोग्राम काउंटर कहते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। हमारे प्रोग्राम में जो इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन Memory के किस लोकेशन में स्टोर है, सिर्फ उस एड्रेस को रखता है, इंस्ट्रक्शन को नहीं रखता, सिर्फ एड्रेस को रखता है। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर 12। ये इसी चीज को थोड़ा आगे और बढ़ाता है, ये इसी चीज को थोड़ा आगे और बढ़ाता है। क्या बढ़ा रहा है भाई, सुनिए भाई। निम्नलिखित में से किन रजिस्टर्ड का प्रयोग उस Memory लोकेशन के एड्रेस को ट्रैक करके रखने के लिए किया जाता है जहां अगला इंस्ट्रक्शन होता है। मतलब हमारा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जहां पर होल्ड है, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जहां पर होल्ड है, उस Memory एड्रेस के को ट्रैक रखने का काम हमारा कौन करता है? सेम क्वेश्चन है, सेम जो हमने प्रीवियस में किया था ना, सेम कंसेप्ट पर बेस्ड है, सेम। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को या फिर उनके एड्रेस को कैरी कौन करता है, वही बात हो गई, अभी बताया था वही कहानी है। Fourth is the correct answer. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 13।
Question number 13, arithmetical logical unit control section have special purpose storage location. मतलब हमारे ALU और CU के लिए एक स्पेशल स्टोरेज लोकेशन होता है। अब स्टोरेज लोकेशन का आपको पता है, ये दोनों के दोनों पार्ट हमारे CPU के हैं और CPU में स्टोरेज के लिए हम रजिस्टर्ड का यूज़ करते हैं, तो कोई डाउट नहीं है। Question number 14, which device can understand difference between data program. Data program के बीच में डिफरेंस कौन समझता है कि कौन सा डेटा है कौन सा प्रोग्राम है? तो भाई इसमें कोई नहीं समझेगा, सिर्फ माइक्रो प्रोसेसर समझेगा। इसमें तो माइक्रो प्रोसेसर ही, क्योंकि इंटेलिजेंट डिवाइस यही है, ब्रेन ऑफ the computer हम किसे कहते हैं, इसे ही कहते हैं। चलिए भाई अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, ध्यान से पढ़ना। यानी which of the following is used by ALU to store intermediate result while execution computer program. Computer program को एग्जीक्यूट करते समय जो इंटरमीडिएट रिजल्ट आते हैं उनको स्टोर करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? आपको पता है ALU हो या कोई CPU हो, स्टोरेज के लिए हम लोग रजिस्टर्ड का यूज़ करते हैं। और अगर आप ऑप्शन के साथ डील करोगे ना तो ऑप्शन में ये तीनों के तीनों ऑप्शन है जो रजिस्टर्ड की बात नहीं कर रहे। एक्यूमुलेटर जिसे हम शॉर्ट में AC कहते हैं, यही हमारा रजिस्टर्ड होता है, यही हमारा रजिस्टर्ड होता है। तो 15 का आंसर फर्स्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, फर्स्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक रजिस्टर्ड यूज, मतलब एक रजिस्टर्ड है जिसका use to store value of arithmetic operation and logical operation, मतलब हमारे अर्थमेटिक ऑपरेशन और लॉजिकल ऑपरेशन को स्टोर करने के लिए हम एक रजिस्टर्ड का यूज़ करते हैं। उस रजिस्टर्ड का नाम बता दीजिए कि उस रजिस्टर्ड का नाम क्या है। तो भाई रजिस्टर्ड पढ़ो, देखो ऑपरेटर नाम का रजिस्टर्ड नहीं था, लॉजिकल नहीं था, लेकिन AC नाम का अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में ही पढ़ा है कि AC मतलब एक्यूमुलेटर, ये हमारे रजिस्टर्ड का साथ। सर प्लीज जूम कर दीजिए, इंग्लिश या हिंदी देखने लगे भाई, ठीक है, जूम कर, अभी आपको दिख तो रहा है, अभी दोनों को दिख रहा है, फिर और जूम करना है। वैसे तो सब क्वेश्चन अच्छे से दिख रहा है भाई, इंग्लिश में थोड़ा सा ही कट रहा है ना, उसे मैं पढ़ के बता रहा हूँ, ज़्यादा कैंसिल नहीं हो रहा है कि आप सोचें कि बहुत बड़ा क्वेश्चन कुछ हो रहा। अब ये क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन नंबर 17 कितना क्लियर दिख रहा है कि डैश बाकी कंप्यूटर को प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन को पूरा करने का तरीका बताता है। यानी हमारे जितने भी प्रोग्राम्स हैं उनको काम कैसे करना ये कौन बताएगा, तो भाई हमारे वर्किंग मेंबर कंपनी में कैसे काम करते हैं ये बताता कौन है? सर बताने के लिए हमारे पास सीपीयू, क्योंकि इंचार्ज है, मैनेजर है, वही बताएगा। भाई मैनेजर ही तो बताता है कि किसका काम क्या है, बाकी सब अपने आप करते रहते हैं। तो मैनेजर हमारा सीईओ है और सीईओ के लिए हम सीधा चले जाएंगे ऑप्शन नंबर थर्ड के साथ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, वह आवृत्ति जिस पर कोई माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है उसे इसकी डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फ्रीक्वेंसी है जैसे माइक्रो हमारे इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं उसे हम स्टोरेज कैपेसिटी कहते हैं, साइज कहते हैं, वेलोसिटी कहते हैं या फिर क्लॉक स्पीड कहते हैं। यानी वो फ्रीक्वेंसी बतानी है जिस पर हमारा माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है, तो उस फ्रीक्वेंसी को हम लोग क्या कहेंगे? साइज, स्टोरेज कैपेसिटी, वेलोसिटी या फिर क्लॉक स्पीड। क्लॉक स्पीड हमने पढ़ी है कि हमारा इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में कितने इंस्ट्रक्शन के साथ एग्जीक्यूट करेगा उसे हम क्लॉक स्पीड कहते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्लॉक स्पीड के आपको याद होगा हमने हर्ट्ज किया था, हमने M million instruction per second. चलिए क्वेश्चन अगर 18 समझ में आ गया तो 19 कर दो, क्वेश्चन 18 समझ में आ गया तो 19 कर दो। क्यों? क्योंकि उसी चीज को आगे बढ़ा रहा है कि कौन million of cycle per second में मापा गया कंप्यूटर की इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करने की स्पीड को संदर्भित करता है। मतलब हमारा प्रोसेसर पर सेकंड में कितने मिलियन साइकिल को एग्जीक्यूट कर रहा है, इसके लिए हमने क्लॉक स्पीड पढ़ी थी और क्लॉक स्पीड के लिए हम क्लॉक रेट का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही होगा। तो 18 फोर्थ को और ज़्यादा एक्सप्लेन कर रहा है, मतलब शॉर्ट में बोलोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा MIPS, MIPS या I think यही होता है। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है? Which of the following device allow a computer to keep running when the primary power source is lost? जब प्राइमरी पावर सोर्स बंद हो जाए तो हमारा कंप्यूटर चालू रहे, तो इन चालू के लिए पावर का सप्लाई कौन करेगा? समझ में आया? यानी लाइट चली गई, कंप्यूटर चालू के लिए पावर कौन देगा भाई? राउटर नहीं, नेटवर्किंग डिवाइस है भाई, राउटर नेटवर्किंग डिवाइस है, ये पावर कहाँ से देगा? इन्वर्टर कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है तो यूपीएस होगा। क्या होगा? यूपीएस। और यूपीएस में एक स्ट्रक्चर होता है, अगर आपको याद हो, यूपीएस ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों होती हैं। क्या स्ट्रक्चर होता है उसे समझ लो भाई। जैसे सपोज that हमारा ये यूपीएस है, ये हमारे पास एक यूपीएस है, इसमें यहाँ से मेन पावर आ रही है। मेन पावर आपको पता है एसी में होती है, ठीक है ना, और इससे आउटपुट के तौर पर भी हमें एसी मिलता है। क्यों? क्योंकि हमारा कंप्यूटर एसी पावर ही चाहिए, ठीक है। लेकिन एक बैकअप के रूप में इसमें बैटरी होती है, इसमें बैकअप के रूप में एक बैटरी होती है। ये बैटरी है, बी फॉर बैटरी मैंने लिख दिया, ये बैटरी है। यहाँ पर क्या होता है कि इस बैटरी से पहले चार्जर होता है, यहाँ पर चार्जर होता है, क्या होता है? चार्जर होता है। ये चार्जर क्या करता है, एसी पावर को, जो हमारा एसी पावर गया इसमें, क्योंकि हमें एसी पावर दिया जा रहा है, तो इस एसी पावर को क्या करता है, वो एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट करके बैटरी को चार्ज कर दिया, यानी बैटरी में डीसी पावर के लिए वैलिड मानी जाती है। तो ये जो चार्जर है ना, वो एसी को डीसी में बदलता है। बाकी हमारे कंप्यूटर को तो एसी पावर चाहिए, तो इस बैटरी में से यहाँ पर इन्वर्टर होता है, यहाँ पर इन्वर्टर होता है। ये इन्वर्टर क्या करता है कि डीसी पावर को एसी पावर में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये फैक्टर ज़रूर याद रखना, क्योंकि अगर आप 7 to 8 के कंसेप्ट उठा के देखोगे तो वोल्टेज वाले, यूपीएस वाले, हमारे कंप्रेशन वाले, रिडंडेंसी वाले, या ग्राफिक टैबलेट हमारे पास, और ग्राफिक टैबलेट के अलावा अगर हम बोलें बायोमेट्रिक, बारकोड, ठीक है ना, MS office के, इंटरनेट के ऐसे ऐसे क्वेश्चंस देखे जा रहे हैं। एक्सेल के फंक्शंस भी इसी में इंक्लूड होते हैं जो 7 to 8 में आ रहे हैं। ये बहुत डीप उस टॉपिक को ले जा रहे हैं। तो ये क्वेश्चंस जो मैंने समझाया स्ट्रक्चर यहाँ पर, ये उसी चीज़ को डिफाइन करेगा। हो सकता है लैंग्वेज दूसरी आए लेकिन कंसेप्ट यही लगेगा। चलिए मदरबोर्ड में क्या मौजूद नहीं होता भाई? मदरबोर्ड में देखो system clock, buses port, VDT virtual display terminal, virtual display terminal, VDT का मतलब होता है वर्चुअल डिस्प्ले टर्मिनल। क्या इसमें होगा वर्चुअल डिस्प्ले टर्मिनल? यही आंसर होगा, क्योंकि पोर्ट होते हैं, बसेस होती है, सिस्टम क्लॉक होती है। अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, बिल्कुल वही सही है, ठीक है, फुल फॉर्म करेक्ट है। फुल फॉर्म तो आप खुद से बता दिया करो अगर आपको पता रहता है तो, ठीक है। Question number 23, which of the following CPU does not communicate with the other unit of digital computer? Digital computer की अन्य जो यूनिट है उनके साथ कम्युनिकेट नहीं करता। मतलब हमारे डिजिटल कंप्यूटर में जितने भी पार्ट है उनके साथ कंपोनेंट नहीं करेगा, लेकिन ये सीपीयू का पार्ट है भाई, ये सीपीयू का पार्ट है। लिखा है ना which of the following CPUs, मतलब पार्ट ऑफ सीपीयू की बात हो रही है। अगर आप पार्ट ऑफ सीपीयू समझ जाते या फिर कंपोनेंट ऑफ the CPU समझ जाते तो आप बोलते सर Memory यूनिट सीपीयू में नहीं आता, इनपुट नहीं आता, आउट भी नहीं आता, रजिस्टर्ड आता है। टोटल हमें पता है ना तीन कंपोनेंट हैं, ALU, CU और रजिस्टर्ड। रजिस्टर्ड ऑप्शन में तो बाकी ऑप्शन के साथ तो आप डील कर ही नहीं सकते क्योंकि वैलिड नहीं है। जब ऑप्शन वैलिड नहीं होता तो फिर हमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता। अगला है क्वेश्चन नंबर 24, कंप्यूटर पर साउंड प्रोड्यूस करने के लिए, भाई साउंड की बात आ रही है, कौन सा कार्ड लगाएंगे? Sound card. इसमें आगे क्वेश्चन पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। इसी प्रकार आपको भी डील करना है, जरूरी नहीं कि क्वेश्चन को पूरा रीड करो। क्वेश्चन में कुछ ऐसे टर्म आते हैं जो खुद क्वेश्चन को एलिमिनेट कर जाते हैं बाकी ऑप्शन के साथ, तो सीधा आंसर आ जाता है। जैसे ये क्वेश्चन था, साउंड की बात हो रही तो कार्ड ऑप्शन में है, तो पता है साउंड कार्ड हमारा सीधा साउंड को जनरेट करता है। अगला है 25, इनमें से कौन सा सीपीयू का पार्ट है? अभी मैंने तीन बताए थे, तीनों में से कौन सा आपके ऑप्शन में आप क्विकली कर जाएंगे, दिक्कत नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ के आए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 26। 26 में क्या है? सीपीयू अपने ऑपरेशन में बार बार मानों को फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट करने का काम करती है, जिन्हें वो सामूहिक रूप से क्या कहती है? मतलब हमारे जो ऑपरेशन होते हैं सीपीयू में, इंस्ट्रक्शन को फैच करना, फैच इंस्ट्रक्शन को डिकोड करना, फिर एग्जीक्यूट करना, स्टोर करना, तो इन्हें हम क्या कहते हैं? Write cycle, data cycle, instruction या फिर DMA cycle. Sir machine cycle बताया था जिसे हम इंस्ट्रक्शन साइकिल के नाम से जानते हैं, तो option number third is the correct answer. ALU बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर ALU, क्योंकि ALU, CU, register तीन ही कंपोनेंट थे, तीन में से एक ही है तो वही लग जाएगा, उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। चलिए अगला है question number 27, what is the responsibility of the logical unit in the CPU of the computer. Computer का जो CPU है उसके लॉजिकल यूनिट का रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, जिम्मेदारी क्या है? पहला ऑप्शन है नंबर के साथ कंपैरिजन करना, दूसरा है स्टोरिंग डेटा, तीसरा है controlling flow of the information और लास्ट है controlling flow of the data. तो कौन सी रेस्पॉन्सिबिलिटी है? लॉजिकल में एक्चुअली में होता है क्या, देखो अगर आप ALU की डेफिनेशन की बात करेंगे तो ALU के डेफिनेशन में आपको दो टर्म समझ में आती हैं। एक तो अर्थमेटिक जो एडिशन सब्ट्रैक्शन डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, ये सारी चीज़ें, यानी जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम होती है उनके साथ ऑपरेट करता है। दूसरा लॉजिकल, लॉजिकल में डेटा के साथ सब्ट्रैक्ट करना, ट्रांसलेट करना, कंप्रेस करना है, ये सारी चीज़ें हमारे आती लॉजिकल में। बाकी जो गेट है ना, और एंड नॉर, ये सारे उसी में आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखो, स्टोरेज की बात करोगे नहीं, स्टोरेज की बात करोगे नहीं, इंफॉर्मेशन के फ्लो को कंट्रोल करेगा ये सीयू करता है भाई, सीयू करता है। तो डेटा हमारे नंबर के कंपैरिजन करना, ट्रांसलेटिंग करना, उनको कंप्रेशन करना, सिलेक्शन करना, ये सारे हमारे लॉजिकल यूनिट में आते हैं। तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट होगा। जो लोग पहला लगा रहे हैं 27 का, उनका आंसर सही है। बाकी लोगों को क्वेश्चन थोड़ा सा डाउट किया, इसीलिए आपका क्वेश्चन गलत हो गया। अगला है क्वेश्चन नंबर 28 भाई, 28 क्या है? Graphic card is an interface to the computer और मदरबोर्ड यूजिंग which connector. कि हमें ग्राफिक कार्ड को कनेक्ट करना है तो हमारे मदरबोर्ड की किस कनेक्टर के साथ कनेक्ट करेंगे भाई, किस कनेक्टर के साथ कनेक्ट करेंगे। देखो HDMI और DVI, ये आपको पता है मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। किसके लिए? मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए करते हैं। अब आपका USB है और PCIe है। कुछ लोग HDMI लगा रहे हैं तो HDMI के साथ होगा नहीं, मैंने एलिमिनेट कर दिया भाई। अब आप बता दीजिए, मैंने HDMI हटा दिया, जिन लोगों ने HDMI कर दिया है ना, अब आप आंसर चेंज कर सकते हैं, HDMI नहीं आएगा क्योंकि हमारे मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए तीन पोर्ट पॉपुलर हैं। कौन कौन सा सर? एक तो आपका है VGA, DVI और HDMI, तो इनको तो हटा दो। अब PCIe है या फिर USB है, तो USB के साथ आप लोग जाएंगे नहीं क्योंकि USB से मोस्ट ऑफ the case में पेरिफेरल को हम कनेक्ट करते हैं। तो PCIe है या फिर इसकी जगह AGP होता तब भी हमारा आंसर सही हो जाता, लेकिन ऑप्शन में नहीं है तो उसी के सिमिलर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 29, कंप्यूटर में इंस्ट्रक्शन को इंटरप्रिटेशन द्वारा, सॉरी इंटरप्रिटेशन डैश द्वारा किया, मतलब हमारे इंस्ट्रक्शन को इंटरप्रेट करना है, कौन करेगा? इंटरप्रेट करने का काम कौन करेगा भाई? मतलब व्याख्यान, व्याख्यान समझते हैं, बताओ।
कुछ लोग 29 का फोर्थ कह रहे हैं। देखो फोर्थ आपको पता है कि CPU हो सकता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अगर पूछा जाए कि लाइनक्स is example of, और आपके ऑप्शन में OS है और सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो आप प्रायोरिटी किसको दोगे? सर OS को देंगे। इसी प्रकार ये प्रायोरिटी हम CU को देंगे, हम CU को देंगे, हम CPU के साथ नहीं जा। हाँ CU नहीं होता तो आप CPU के साथ जा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, कंट्रोल यूनिट का क्या फंक्शन होता है हमारे CPU के अंदर? सर इंचार्ज होता है। क्या करता है? इंचार्ज होता है। तो ये सर इस चीज को ध्यान में रखोगे तो ऑप्शन आराम से एलिमिनेट हो जाएंगे। जैसे पहला ऑप्शन कह रहा है कि डेटा का प्राइमरी स्टोरेज में ट्रांसफर करना, मतलब हमारे डेटा को प्राइमरी स्टोरेज में भेजना, क्या कंट्रोलिंग यूनिट का काम है? प्राइमरी स्टोरेज, प्राइमरी समझते हो यानी मैन Memory में भेजना, भाई ये तो गलत बात है, नहीं होगा। दूसरा टू स्टोर प्रोग्राम, स्टोर के लिए रजिस्टर्ड है भाई। To perform logical operation, logical के लिए हमने ALU पढ़ रखा है। टू डिकोड प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन, हाँ ये बात सही है, तो ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा। स्टोरिंग की बात नहीं कर रहा, स्टोरेज रजिस्टर्ड होता है, आप रजिस्टर्ड को बिना स्टोरेज की बात नहीं कर सकते भाई। जो लोग सेकंड के साथ जा रहे हैं सेकंड नहीं होगा। अगला question number 31, which of the following is an important component of the motherboard that form interface between CPU, various buses and other external component? Ji motherboard का कंपोनेंट है जो कि CPU के अलावा जो बाहरी बसेस होती हैं उनको एक इंटरफेस देने का काम करता है, उनको एक इंटरफेस देने का काम करता है। देखो मेन Memory तो होगा नहीं, मेन Memory तो होगा नहीं। सॉकेट लगाएं, पेरिफेरल कार्ड स्लॉट लगाएं, नहीं चिपसेट लगा दो, क्योंकि CPU है, CPU हमारे चिपसेट में ही लगते हैं CPU। तो option number second is the correct answer. Question number 32, which of the following is the latest and fastest component of the motherboard support add on a card? Card को सपोर्ट करने के लिए मदरबोर्ड का एक कंपोनेंट है जो लेटेस्ट के साथ साथ फास्टेस्ट भी होता है, मतलब तेज होता है। देखो ISA ये हमारे क्या बोलते हैं उसे, बसेस का सबसे पुराना टाइप है। तो PCIe है और PCI, देखो अगर AGP होगा तो AGP के साथ जाएं क्योंकि ग्राफिक कार्ड यहीं पे लगते हैं, और ये लेटेस्ट के साथ फास्टेस्ट भी है, दोनों काम करता है ये, लेटेस्ट के साथ साथ हमारा फास्टेस्ट भी होता है। लेटेस्ट के साथ फास्टेस्ट है। एक बार डाउट है, just doubt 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 doubt, क्योंकि PCIe है। एक मिनट एक मिनट, देखो PCI है और ये तो नहीं होगा, PCIe और AGP इन दोनों में डाउट है भाई, दोनों में डाउट लग रहा है दोनों में, क्योंकि AGP हमारे ग्राफिक के लिए यूज़ होता है, और अगर आप PCIe की आ जाए जो कि एक्सप्रेस की बात करता है, जो कि हमारे एक्सप्रेस की बात करेगा, अगर उसी चीज़ को ध्यान में रखोगे तो फिर आराम से बता दोगे। तो PCIe होता है, क्या होता है? PCIe होता है, क्योंकि 64 बिट हाई स्पीड बस होता है, 64 बिट का हाई स्पीड बस होता है ये। और अगर हम AGP की बात करें, टेस्ट में PCIe दिया, हाँ बिल्कुल PCIe है, सही बात है, ऑप्शन यही करेक्ट होगा भाई, यही करेक्ट, AGP नहीं है वो, तभी तो मुझे डाउट लगा था कि AGP graphic card latest fastest नहीं है, थर्ड ही होगा। क्वेश्चन नंबर 33, 30 फ्रेगर थोड़ा सा धुंधला नजर आ रहा है लेकिन है बहुत मतलब लेटेस्ट क्वेश्चन क्या है? इनपुट डेटा इनपुट डिवाइस से होता है और input data in a code form किसके द्वारा किया जाएगा, जिसे प्रोसेस किया जाता है, और प्रोसेस डेटा का आउटपुट हमें आउटपुट डिवाइस देती है। मतलब इनपुट डेटा के लिए input device, input into the code form, और जो कोड फॉर्म में डेटा आया है उस डेटा को प्रोसेस डेटा कौन बनाएगा, और प्रोसेस डेटा हमारे पास आउटपुट रिप्रेजेंट करेगा और फिर हमारे पास रिजल्ट मिलेगा। तो रिजल्ट के लिए आउटपुट डिवाइस होती है। तो पता है प्रोसेस कौन करता है डेटा के साथ, प्रोसेस CPU करेगा, प्रोसेस हमारा CPU करता है, CPU process होता है। ये है भाई, अगर आपको 33 समझ में आ गया तो 34 बहुत अच्छे से कर दोगे, क्योंकि 33 को और मतलब एक्सपैंड कर दिया है। कैसे? यहाँ पर स्टेज बतानी है आपको डेटा प्रोसेसिंग साइकिल की भाई। तो सबसे पहले आपको पता है प्रोसेसिंग तो होगा नहीं अगर प्रोसेसिंग स्टेज नहीं है, क्योंकि सबसे पहले डेटा को इनपुट कराएंगे। अगर हम डेटा को इनपुट कराएं तो ये प्रोसेसिंग वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगर प्रोसेसिंग वाला ऑप्शन गलत है तो सबसे पहले इनपुट होगा। अगर इनपुट हो गया है तो आउटपुट तुरंत नहीं मिलेगा, ये बात भी कंफर्म है। तो ऑप्शन नंबर पहला भी इनकरेक्ट हो जाएगा। इस केस में अगर आप आगे जाएंगे तो सेकंड ऑप्शन कह रहा है पहले इनपुट, फिर प्रोसेस, उसके बाद स्टोरेज और बाद में आउटपुट। और फोर्थ कह रहा है कि इनपुट, इनपुट के बाद प्रोसेसिंग, फिर आउटपुट के बाद स्टोरेज। अब एक बात बताइए, इसमें दिक्कत पता है आपको कहाँ आएगी? दिक्कत आएगी आउटपुट और स्टोरेज के अंदर। तो ये आप लॉजिकल सोचिए कि किसी चीज़ का आउटपुट पहले मिलता है या स्टोरेज पहले करते हैं। यानी हमें किसी डेटा के साथ काम करना है तो हमारा सीपीयू उसका आउटपुट दे देगा। अब आउटपुट दिया तो मतलब प्रोसेस करके आउटपुट ही मिलता है। अब वो आउटपुट पहले आएगा या फिर स्टोरेज पहले आएगा? आप सब जैसे आपने कोई ट्रांसलेशन किया, आपने कोई फाइल बनाई तो आपने इनपुट किया, प्रोसेस करके आपको मतलब प्रोसेस स्टेज से वो डेटा मिल गया रिजल्ट के फॉर्म में। अब रिजल्ट के फॉर्म में आपका वो स्टोरेज स्टेज में जाएगा या आउटपुट में जाएगा? तो जब आपको आउटपुट देखेगा, अगर अच्छा हुआ तभी तो आप स्टोर करोगे ना, तो स्टोरेज वाला बाद में आता है अक्सर, आउटपुट वाला पहले आएगा। तो इसके आधार पर ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा, आउटपुट मिलता है पहले। यस, बिल्कुल बात सही है। अगला क्वेश्चन और I think last he question है, मतलब ये इस प्रकार के क्वेश्चन मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 35 है, डैश कंप्यूटर की विशेषता है जो कि to perform completely different type of work the same time, where to make sorry whereas dash make is it to work for hours without boring tired। मतलब डिफरेंट जो टाइप के वर्क हैं उनको सेम टाइम में परफॉर्म करेगा, साथ ही साथ में बिना थके काम करेगा। तो अगर आपको याद हो तो हमने कंप्यूटर की विशेषताओं के तौर पर तीन विशेषताओं में हम लोग फंस रहे थे। एक तो हमारे पास वर्सेटिलिटी था, वर्सेटिलिटी का डिलीजेंस था, और हमारे पास रिलायबिलिटी था। ये तीन ऐसी हमारे पास स्टेज थी जिनमें हम लोग फंसते थे, मतलब वर्सेटिलिटी, डिलीजेंस और एक और था, डिलीजेंस के अलावा एक और है रिलायबिलिटी I think.
देखो अगर हम डिलीजेंस की बात करें तो डिलीजेंस में क्या होता है कि आप मिलियन टास्क को सेम कंसिस्टेंटी और सेम एक्यूरेसी के साथ परफॉर्म कर सकते हो। तो पहला ऑप्शन तो डिलीजेंस दिखाएगा, पहला जो ब्रेक खाली स्थान है उसमें डिलीजेंस आएगा, डिलीजेंस आएगा क्योंकि पहले में क्या हो रहा है, नहीं नहीं नहीं, पहले ये तो सेम कंसिस्टेंसी नहीं, पहले में वर्सेटिलिटी आएगा। क्यों? क्योंकि डिफरेंट टाइप ऑफ वर्क पर सेम टाइम पर काम करना हमारा वर्सेटिलिटी होता है, सेम टाइम पर काम करना वर्सेटिलिटी होता है। हाँ, जिस चीज़ की हम बात कर रहे हैं ना कि सर डिलीजेंस, डिलीजेंस से क्या होता है कि हमारा जो मिलियंस टास्क हैं उन पर सेम कंसिस्टेंसी और सेम एक्यूरेसी से काम करता है, मतलब बिना थके काम करता है। तो दूसरे में हमारे पास डिलीजेंस आएगा। तो इसके आधार पर अगर आप देखेंगे तो हिंदी में थोड़ा सा लगता है वर्सेटिलिटी और डिलीजेंस हो जाएगा, यानी सेम कंसिस्टेंसी और सेम एक्यूरेसी के साथ काम करेगा। ठीक है, चलिए, तो सीपीयू की स्पीड आप लोग बता सकते हैं, सीपीयू की स्पीड कौन सी इनमें से है, सीपीयू की मेजरमेंट स्पीड कौन सी है, तो मेजरमेंट स्पीड आप बता दो। क्लॉक साइकिल हम लोगों ने पढ़ी है, क्लॉक साइकिल में हम लोगों ने यूज़ किया है ना क्लॉक रेट, वहीं से आंसर मिल जाएगा आपको, वहीं से आंसर मिल जाएगा, वहीं से आंसर। क्वेश्चंस कर लिए, एक भी क्वेश्चन मैंने अभी लीव नहीं कराया भाई। अब यहाँ से लीविंग कंसेप्ट पर हम लोग जाएंगे, मैंने सारे क्वेश्चंस कराए। MIPS millions instruction per second, यानी option number second is the correct answer. CPU का कौन सा फंक्शन नहीं है, सीपीयू का इन चारों में से कौन सा फंक्शन नहीं है आपको बताना है। पहला है कि कंप्यूटर की सभी कंट्रोल यूनिट मतलब यूनिट्स को कंट्रोल करना हमारा सीपीयू का काम है। कंप्यूटर में डेटा इंस्ट्रक्शन को इनपुट कराना काम है। It perform all calculation, it take all decision, मतलब सभी डिसीजन लेता है। आप बोलोगे सर बिल्कुल लेता है। सभी कैलकुलेशन करता है, सर बोलोगे बिल्कुल करता है। लेकिन हमारे डेटा और इंस्ट्रक्शन को कंप्यूटर में इनपुट करता है, ये बात गलत है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन और डेटा को इनपुट करने के लिए हम इनपुट डिवाइस का यूज करते हैं, सीपीयू का नहीं करते। सीपीयू सिर्फ प्रोसेसिंग करता है। ठीक है, तो option second is the correct answer. 37 का आंसर सेकंड होगा, क्योंकि इनपुट डेटा इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस के द्वारा किए जाते हैं। चलिए अब है कंप्यूटर बसेस। क्या है कंप्यूटर बसेस में हमारे पास डेफिनेशन, टाइप बसेस और कॉमन बसेस थी, जिनकी हमने मोस्ट ऑफ the case में बात कर ली। अब यहाँ से भी कुछ करते हैं। बोलिए, पहला क्वेश्चन है कि कौन सी कैटेगरी कंप्यूटर बस इसमें नहीं आती, मतलब इनवैलिड है। इनवैलिड है तो कैरेक्टर बस पढ़ी है, कैरेक्टर नाम से हमने कोई बस नहीं पढ़ी है, डेटा बस पढ़ा है, एड्रेस बस है, कंट्रोल पढ़ा है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। और इन बस का डेफिनेशन इनके नाम में छुपा हुआ था, जैसे एड्रेस बस एड्रेस को कैरी करता है, ठीक है, जो कि यूनिडायरेक्शनल होता है। डेटा डेटा को करता है, कंट्रोल हमारे सिग्नल को कंट्रोल करता है। सर किस में करते हैं? सीपीयू से अदर पेरिफेरल के बीच में करते हैं तीनों के तीनों काम। बस हो गया इनका डेफिनेशन। अब इसी के आधार पर इनसे 3 से 4 क्वेश्चन है बस के ऊपर, वो कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, निम्नलिखित में से वाई डायरेक्शनल बस है, कैसी है? वाई डायरेक्शनल है, जो कैरी करता है बोथ इंस्ट्रक्शन और डेटा, डेटा और इंस्ट्रक्शन को प्रोसेसर मतलब प्रोसेसर और Memory एंड प्रोसेसर, Memory और पेरिफेरल के बीच में क्या करता है? कैरी करेगा डेटा इंस्ट्रक्शन। आप बोलोगे sir data bus is the correct answer, क्योंकि मैंने क्या बताया था, डेटा बस डेटा को कैरी, एड्रेस एड्रेस को, कंट्रोल सिग्नल को, बस हो गया काम। यहां पर हमारे बोला जा रहा है कि प्रोसेसर, Memory और अदर पेरिफेरल के बीच में डेटा इंस्ट्रक्शन को क्या करे? कैरी करे, तो data bus is the correct answer. अगला है क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहां पर बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा बस है जो यूनिडायरेक्शनल है, यह प्रोसेसर से निकलता है, Memory यूनिट और इनपुट डिवाइस तक पहुंचता है। सो भाई यूनिडायरेक्शनल है और हमारे प्रोसेसर से निकल के हमारे इनपुट और आउटपुट डिवाइस तक पहुंचता है। तो यूनिडायरेक्शनल में मैंने क्या बताया था, यूनिडायरेक्शनल वाला है तो वो हमारा एड्रेस बस में जाता है। कहाँ जाता है? Address bus is the unidirection, जो एक ही दिशा में काम करता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, क्या कह रहा है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है लेकिन बढ़ते ही समझ में आ जाएगा। Mixed bus containing the control lines represent commands to different unit perform actions just like a status lines representing conditions, ये सारी चीजें होती हैं। तो हमारी कंट्रोल बस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कंट्रोलिंग की बात हो रही है, यहाँ पर कंट्रोलिंग की बात हो रही है तो कंट्रोल बस सीधा आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन पढ़ते ही समझ में आएगा। चलिए यहाँ पर हो जाता है हमारा कंप्यूटर सिस्टम फिनिश। अब आता है Peripheral Devices, जिसमें सबसे पहले हमने इनपुट डिवाइस को लिया है, इनपुट आउटपुट, और लास्ट में बचेगा हमारे पास बोथ, और फिर बचेगा Memory. Memory में दो ही कंसेप्ट होते हैं, Memory का क्लासिफिकेशन और Memory यूनिट।
चलिए, यानी 1 घंटा हो गया है और हमने एक टॉपिक को कंप्लीट कर लिया, लगभग मान के चलिए 30% हमारा हो गया है। अब इनपुट आउटपुट तो बहुत जल्दी हो जाएंगे। चलिए, पहला ही क्वेश्चन है इनपुट डिवाइस। जब आप इनपुट आउटपुट के साथ डील करो तो दो चीज़ों पर स्पेशल ध्यान देना। पहला कि कौन सी डिवाइस इनपुट की है, कौन सी आउटपुट की है, ठीक है। तो यानी यहाँ से वैलिड और इनवैलिड दोनों क्वेश्चन हो जाएंगे। दूसरा कॉन्सेप्ट है हमारे पास कि जब इनपुट आउटपुट डिवाइस के बारे में आप बात करोगे तो हर एक डिवाइस का फीचर्स या फिर डेफिनेशन आपको पता होना ज़रूरी है कि किस डिवाइस का हम लोग यूज़ कैसे या क्यों करते हैं भाई, ठीक है। बस दो से आपका काम हो जाएगा अगर आप पास होना चाहते हो तो। बाकी एक भी क्वेश्चन अगर आपको छोड़ने नहीं है तो फिर भाई तरीका पता है कि जब एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ने होते तो उस केस में आप लोग क्या करते हैं, तो उस केस में आप लोग क्या करते हैं ये आप लोग जानते हैं। चलिए भाई, वो कौन सी डिवाइस है जो क्रेन इंडस्ट्रियल रोबोट को क्या करती है, कंट्रोल करती है? Sir joystick is the correct answer. पहले का पहला सही है, बिल्कुल सही है भाई। सेकंड बताओ, सेकंड बताओ, जब डैश आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल किया जाता है तो आप उससे ऑनलाइन चैट करते समय आप अपने दोस्त से live chat, sir webcam is the correct answer, क्योंकि कैमरा है तभी हम लोग वीडियो कॉलिंग कर पाएंगे, ठीक है ना, तभी हम लोग वीडियो कॉलिंग कर पाएंगे। स्कैनर भाई कैसे लगाएंगे, स्कैनर तो आंसर होगा ही नहीं। यहाँ पर ऑनलाइन चैटिंग की बात हो रही है, वीडियो कॉलिंग की बात हो रही है, तो वेबकैम जरूरी है भाई, webcam. Question number third, question number third बताओ, डैश आमतौर पर पीसी और पीडी के साथ उपयोग की जाने वाली पेन की तरह एक डिवाइस है, यानी जो पीसी पर काम करती है, पीडीए पर काम करती है, किसकी तरह होती है, पेन की तरह। This is the answer. समझ में आ रहा है? यानी sir stylus is the pen की तरह चलता है वो स्टाइलस ही होता है, इसमें डाउट नहीं है। अगला है, ये क्वेश्चन तो just like a copy paste हुआ था, कॉपी पेस्ट। ये क्वेश्चन तो लगभग 2 से 3 बार आ चुका है, दो बार तो मैंने देख लिया, मुझे याद है।
तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट अभी रिसेंटली अगर आप एग्जाम देखोगे ना जुलाई वाले, उसमें ये क्वेश्चन डायरेक्ट ऑप्शन के साथ आया है, यानी कार्ड और कार्ड रीडर के बीच में हमें डायरेक्ट कम्युनिकेशन के डायरेक्ट मतलब कार्ड और कार्ड रीडर के बीच में कम्युनिकेशन डायरेक्ट कपलिंग के माध्यम से होता है। तो यह रीजन क्या है, तो यह सिक्योरिटी इसका मेन पर्पस है, सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग करते हैं। तो ये जस्ट लाइक सीधा हमारे एग्जाम में एज it is आया है। तो कुछ क्वेश्चन एज it is आते हैं, उनको ज़्यादा आपको देखना नहीं पड़ता, ऑप्शन के साथ डील हो जाते हैं। डिजिटल कैमरा, जो डिजिटल कैमरा होता है, डिजिटल कैमरा में एक लेंस होता है जिसमें इमेज पिकअप डिवाइस पर फोकस लाइट करने के लिए परिवर्तनशील होता है, परिवर्तनशील होता है। जी बता दो, क्वेश्चन नंबर 4 कर लिया, 5 बता दो। Sir optical system is the correct answer. Third नहीं होगा, फोटो इलेक्ट्रिक नहीं, optical system is the correct answer. IP camera और वेब कैमरा क्या है? अलग अलग हैं, समानार्थक हैं, अनुरूप हैं, मतलब सिमिलर हैं, आपस में बदलकर इस्तेमाल हो सकते हैं। देखो वेब कैमरा की बात करें तो हार्डवेयर है और आईपी कैमरा की बात करें तो सॉफ्टवेयर है। अब आप बता दो दोनों एक जैसे हैं, अलग हैं, कैसे हैं? आप बोलोगे अलग अलग हैं तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। सर एप्लीकेशन कहाँ से डाउनलोड कर? एप्लीकेशन नहीं होगा भाई, वेबसाइट है और उसी पर चलेगा जो कुछ भी है। चलिए, ग्राफिक टैबलेट कंप्यूटर की स्क्रीन और मोबाइल कंप्यूटर इनपुट कमांड के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इस पर हमें इनपुट करना है, कैसे करेंगे भाई? सर स्टाइलस की मदद से कर दो।
ठीक है, दिक्कत परेशानी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 8, एक लाइट सेंसिटिव डिवाइस है, लाइट सेंसिटिव जो ड्राइंग, प्रिंटेड टेक्स्ट या फिर अन्य इमेज को डिजिटल में परिवर्तित करती है, मतलब हैंड रिटन को डिजिटल, तो scanner is the correct answer, scanner is the correct answer. वो डिजिटल में, हाँ स्कैनर करेक्ट हो जाएगा भाई, सही है। अगला है, कंप्यूटर की Memory में दर्ज किए गए किसी भी डेटा इंस्ट्रक्शन को माना जाता है। मतलब हमने कोई भी डेटा या फिर इंस्ट्रक्शन अपने कंप्यूटर की Memory में क्या किया, एंटर किया, तो उसे क्या कहेंगे, स्टोरेज, आउटपुट, इनपुट या फिर इंफॉर्मेशन। कंप्यूटर की Memory में दर्ज किए गए किसी भी डेटा या इंस्ट्रक्शन को माना जाता है, मतलब दर्ज किए गए मतलब सर इनपुट डेटा माना जाता है, इनपुट भाई इनपुट डिवाइस नहीं है, इनपुट डिवाइस नहीं है। देखो वाईफाई आपको पता है क्या इनपुट डिवाइस में आता है, नहीं आता, तो यही आंसर हो जाएगा। देखते ही नजर आ रहा है, देखते ही नजर आ रहा है। और काफी बार क्वेश्चन हमसे देखते ही बन जाते हैं, काफी बार क्वेश्चन हमसे देखते ही बन जाते हैं। चलिए, ओनली इनपुट डिवाइस है भाई, सेम सिमिलर कंसेप्ट पर है, इनपुट डिवाइस है। देखो प्रिंटर आउटपुट है, प्रिंटर आउटपुट है, प्रिंटर आउटपुट, ये तीनों ऑप्शन हट गए, तीन ऑप्शन देखते ही हट गए, एक बचा तो वही आंसर होगा, क्योंकि प्रिंटर आउटपुट में आता है तो बाकी ऑप्शन है तो अपने आप वो इनपुट में सेट हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर 12 स्क्रीन पर है। इमेज इमेज को ड्रॉ करने, ग्राफिक को क्रिएट करने, एनिमेशन बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली डिवाइस का नाम क्या है? मतलब हमें एक तो डिवाइस इमेज बनानी है, ग्राफिक क्रिएट करना है, एनिमेशन बनाने के लिए हम किसका यूज करते हैं भाई बता दो? स्कैनर का, ग्राफिक टैबलेट का, कॉपियर का या पीडीए का? जी इमेज को ड्रॉ करना, अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने इमेज बना दी, ड्रॉ कर दिया, तो graphic tablet is the correct answer, बिल्कुल सही लगा रहे हैं। Option number second is the correct answer, second सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 आप लोग करना, 13 आप लोग करना, 13 हो जाएगा, 13 करना। क्वेश्चन नंबर 14 करा देता हूँ। 14 क्या है? Which of the following device can not be share on a computer network? Computer network में हम किसे शेयर नहीं कर सकते? नहीं कर सकते मतलब सिंगल यूज होगा, सिंगल यूज है। कीबोर्ड आपको पता है कीबोर्ड का जिसमें लगा वही यूज करेगा, पब्लिकली यूज नहीं किया जाता कि मतलब सारे लोग बांट लें, ऐसा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 15 बता देंगे। 15, एस्केप की जो होती है ना हमारे कीबोर्ड पर, लैपटॉप पर होती है, उस की को किस कैटेगरी में हम लोग रखेंगे? देखो फंक्शन की में नहीं रखेंगे, क्यों? क्योंकि फंक्शन की F1 से लेकर F12 तक होती है। और अगर हम टॉगल की की बात करें तो टॉगल में हमने कैप्स, स्क्रॉल और नम लॉक पढ़ी है। और जो न्यूमेरिक कीपैड होता है वो हमारे कीबोर्ड के राइट साइड में होता है। तो ये तीनों ऑप्शन ऐसे हैं कि इनको आप देखते ही हटा देंगे। बचेगा हमारे पास ऑप्शन नंबर सेकंड जो कि कंट्रोलिंग कीज हैं, यानी कंट्रोल की के अंदर हमारा एस्केप की आता है जिसे हम ESC की के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 बताओ। क्वेश्चन नंबर 16 छोड़ दिया मैंने। 17, किसी भी बायोमेट्रिक सिस्टम प्रणाली में विशेष रूप से क्या क्रियाक्रम है, मतलब एक्शन का सीक्वेंस क्या होगा? तो सबसे पहले हमें पता है कि जैसे हम वो नया मोबाइल लेते हैं, हमारा mobile as a biometric device है, तो इस मोबाइल में आपको पता है कि सबसे पहले हमारा, जैसे आप फिंगर लगा रहे तो फिंगर को क्या करेगा, कैप्चर किया जाएगा। कैप्चर करने के बाद वो उसे अपने डेटाबेस में इनरोल कराएगा। और आपने जैसे कैप्चर कराया फिर डेटाबेस में इनरोल हो गया, ठीक है, और आप इस डिवाइस को बंद कर दो, वापस आप दूसरे दिन आओ तो क्या होगा, फिर आपका मैच करेगा, मैच के बाद रिकॉग्निशन डिसीजन देगा। मतलब अगर हमारे जो एक्सेस किया गया जो मेथड वो सही है तो फिर रिकॉग्निशन डिसीजन आपका एक्सेस मिल जाएगा, अदरवाइज डिनाई मना कर देगा। तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही है, पहले पूछा गया था, अब शायद ये क्वेश्चन ना पूछा जाए। फिर भी आप बायोमेट्रिक की दोनों की दोनों कैरेक्टरिस्टिक याद रखना, आपका बिहेवियर और बायोलॉजिकल जिसे फिजियोलॉजी भी बोलते हैं। आपको पता है कि फिजियोलॉजी या बायोलॉजिकल में आपके पास मतलब फिंगर, रेटिना, फेस, ये सारे ऑप्शंस आते हैं, और वॉइस, सिग्नेचर, गैच और की स्टॉक, ये हमारे बिहेवियर में आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखोगे मेजरमेंट ऑफ थिंकिंग फिंगर, तो ये हमारे बायोमेट्रिक सिस्टम के एग्जाम्पल्स हैं, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन नंबर 21 बताओ, क्वेश्चन नंबर 21 बताओ। 21 क्या कह रहा है, बैंक। मैंने आपको एक चीज बताई थी, जब भी बैंक मिले किसी क्वेश्चन में या फिर चेक मिले, ये वाला चेक, आप इस चेक को मत समझ आना कि आप सर ने बताया था चेक मिले वहीं पे लगा दें, ये वाला चेक जो बैंक में चेक लगता है, तो हम सीधा MICR के साथ चले जाएंगे, क्वेश्चन रीड करने की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं है क्वेश्चन नंबर 2, वो कौन सी इनपुट डिवाइस है जिसका यूज, देखो फिर से आ गया बैंक, तो आपको आंसर क्वेश्चन पढ़ना ही नहीं है, जब हमें शब्द मिले तो हमें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन नंबर 23 और 24 दोनों स्क्रीन पर है, दोनों कर दीजिए। जैसे अगर मैं 23 की बात करूं, to make the number pad active directional keyboard, यानी हमारा जो न्यूमेरिक कीपैड है उसे ऑन करना है, हमें न्यूमेरिक कीपैड को ऑन करना है, तो आपको पता है नमलॉक की का हम लोग यूज करते हैं, जो कि टॉगल की का एग्जाम्पल है भाई, ठीक है। चलिए इसी चीज को आगे बढ़ाया गया है, क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा है कि इनमें से कौन सी की है जो टॉगल की के नाम से जानी जाती है। और टॉगल का मतलब होता है कि इस की को या तो हम ऑन करेंगे या ऑफ करेंगे, दो ही केस में हम लोग इसका यूज करते हैं, मेन यही टारगेट होता है। तो नमलॉक के अलावा हमें पता है कैप्स लॉक होता है, स्क्रॉल लॉक होता है, तो वहां से डीलिंग हो जाएगी भाई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 हो जाएगा, रीडिंग करते ही हो जाएगा, आपको दिक्कत नहीं आएगी। मैं वही क्वेश्चन छोड़ रहा हूं जो आप कर जाएंगे। Question number 26, question number 26, which of the following devices is used to enter information directly into computers without key the information, मतलब बिना की के कोई की हमें प्रास नहीं कर पड़नी पड़े, हमारी इंफॉर्मेशन इंटर कर जाए। तो आप देखोगे इन सब में कुछ ना कुछ हमें माउस में क्लिक करना पड़ रहा है, ट्रैक बॉल में क्लिक करना पड़ा, टच स्क्रीन में क्लिक करना पड़ा, लेकिन स्कैनर में हमें किसी क्लिकिंग की जरूरत नहीं होती, सीधा हमारा डेटा इनपुट कर जाता है विदाउट की इंफॉर्मेशन के। ऑप्शन पहला करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, एक चीज याद रखना, जब पेन या पेंसिल की बात आई, जैसे बैंक या चेक की बात आ रही है वैसे ही पेन या पेंसिल की बात आई और उसके प्रेजेंस और एब्सेंस की बात हो तो उस केस में OMR के साथ हमें जाना पड़ता है, जो कि ऑप्टिकल मार्क रीडर की बात करता है। आपको याद होगा जो are stand for होता है ना, जैसे OCR है तो इसमें are stand for दो होते हैं, एक रिकॉग्निशन होता है, दूसरा reader. Reader just like a device, recognition just like a software. तो इस क्वेश्चन का आपको बताया बॉक्स में फिल करते हैं पेन और पेंसिल, तो OMR is the correct answer. हमें ज्यादा दिक्कत, देखो pointing, clicking, double clicking, dragging, right clicking, ये हमारे माउस के मतलब वो क्या बोलते हैं, माउस के एक्शंस हैं। माउस से ही हम पॉइंटिंग करते हैं, क्लिक करते हैं, डबल क्लिक, ट्रिपल क्लिक, जितने भी क्लिक करते हैं वो माउस से ही करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा 28 का, very very easy is the correct मतलब ऑप्शन हो जाएगा। Question number 29, question number 29, 9 बता दो 29 क्या है। Which of the following is not a function? Webcam, webcam का फंक्शन नहीं। वेबकैम क्या है सर? वीडियो कॉलिंग जब की जाती है ना तो जो हार्डवेयर लगता है, जो एक्सटर्नल कैमरा होता है ना, उसे हम लोग वेबकैम कहते हैं। जैसे पहला ऑप्शन कह रहा है कि फोटो लेने के लिए कैमरे से फोटो लेंगे, सर बिल्कुल ले सकते हो। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। कंप्यूटर आउटपुट डिवाइस है, computer output device, computer output device है, कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस है, output device, output device, uploading photo और वेबसाइट। तो मुझे तो ये दोनों ऑप्शन गलत लग रहे हैं, मुझे तो ये दोनों ऑप्शन गलत लग रहे हैं। यानी कंप्यूटर का आउटपुट, देखो वेबकैम हमारा इनपुट डिवाइस है, यही दोनों ऑप्शन है, यानी ये दोनों करेक्ट होंगे। अब वैलिड ऑप्शन नहीं तो हो सकता है ये फोटो लेने के, फोटो हम लोग ले सकते हैं, फोटो में दिक्कत नहीं आएगी। तो ऑप्शन नंबर दोनों करेक्ट है, आप दोनों में से कोई भी लगा दीजिए, गलत मतलब गलत यही हो जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि वैलिड ऑप्शन नहीं, जब वैलिड ऑप्शन नहीं होते तो इस प्रकार से हमें डील करना पड़ता है। वेबसाइट, अच्छा ओहो sorry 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 sorry, दूसरा तो सही है भाई, दूसरा तो करेक्ट है भाई, दूसरा करेक्ट है, सॉरी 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 सॉरी, ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं भाई, क्योंकि वेबसाइट पर फोटो अपलोड की बात आ रही, फोटो आ रहा है तो ये तो सही है भाई। आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ ही होगा, आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ ही होगा।
ठीक है, सॉरी, क्योंकि फोटो अपलोड की बात आ रही वेबकैम आएगा भाई, ये तो सही है। सेकंड वाला भी सही है, थर्ड वाला, फर्स्ट वाले तीनों के तीनों सही है, फोर्थ गलत है क्योंकि इनपुट डिवाइस होता है, वेबकैम आउटपुट नहीं होता, ठीक है, तो ये हो जाएगा। चलिए यहाँ से कुछ अलग क्वेश्चंस करते हैं, थोड़े डीप वाले। क्या है, स्टाइलस जो पेन की स्थिति का पता लगाने या कि ग्राफिक टैबलेट द्वारा किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है। मतलब हमारा ग्राफिक टैबलेट इस स्टाइलस पेन का पता लगाने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। हमारा कैपेसिटिव होता है, रेसिस्टिव होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है या ऑप्टिकल होता है। तो अगर आपको याद हो तो ग्राफिक टैबलेट में आपने जो टाइप पढ़े ना वो यहाँ पर बेस्ड होंगे। तो ये जो स्टाइलस हमारे पेन की स्थिति को पता करा वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जिस ग्राफिक टैबलेट में मैकेनिज्म या टेक्नोलॉजी यूज होती है उसका नाम है पैसिव टैबलेट। क्या है, पैसिव टैबलेट होता है जिसमें दो वायर हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। तो जो हॉरिजॉन्टल होते हैं वो ट्रांसमिशन और वर्टिकल होते हैं हमारे रिसीविंग कॉल्स के लिए। इसी के अपोजिट हमारा रेंड है, रेंड टैबलेट, जिसमें क्या होता है कि हमारे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों के दोनों हमारे ट्रांसमिशन के लिए यूज होते हैं। तो ये 7 to 8 वाला क्वेश्चन है, उम्मीद है कि आप लोग कर पाएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे चलें, आगे चलते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 32 वैसे मैंने समझा दिया था बट आप लोग कर जाएं कैसे कि वो कौन सी की है जिसका उपयोग कीबोर्ड पर अन्य की से दो अलग अलग इनपुट मोड के लिए किया जाता है, यानी ऑन होगा और ऑफ होगा, ऑन होगा और ऑफ होगा, तो आपको पता है टॉगल होता है, दो अलग अलग यूज होते हैं तो फिर ऑन और ऑफ ही आता है, ठीक है, तो ऑन और ऑफ ही आता है। नेक्स्ट है question number 33, code consisting of lines, यानी एक कोड है जिसमें लाइंस होती हैं और लाइन का जो बेस है ना वो ब्रेथ के साथ साथ स्पेस को मेंटेन करता है। भाई ऐसी कौन सा कोड है जिसमें लाइन है? Sir bar code is the correct answer. और इसी बार कोड में जो लाइंस हैं वो हमारी चौड़ाई और लाइन के बीच में दूरी या फिर स्पेस पर पूरी मतलब स्पेस पर बेस्ड होती हैं, ठीक है भाई। तो आंसर हो जाएगा option number 4 is the correct answer. जिस चीज़ की हम लोग बात करें 7 to 8 वाले क्वेश्चंस, अब उनकी स्थिति आपके सामने है, यानी ग्राफिक टैबलेट के टाइप के ऊपर क्वेश्चन है कि वो कौन सा ग्राफिक टैबलेट है वो कौन सा ग्राफिक टैबलेट है जो स्टाइलस में एक छोटे डिजिटल कैमरे द्वारा संचालित किया जाता है, फिर कागज की इमेज पर पैटर्न को मिलाने के लिए। यानी स्टाइलस में एक छोटा सा कैमरा होता है। क्या होता है? स्टाइलस में एक छोटा सा कैमरा लगा होता है। तो वो कौन सा ग्राफिक टैबलेट है भाई? तो ग्राफिक टैबलेट आप बोलोगे सर ऑप्शन नंबर कौन सा लगाएं? देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के लिए आपने पैसिव पढ़ा था, और कैपेसिटिव की क्वालिटी है कि इसमें फिंगर्स काम करते हैं, तो optical is the correct answer. Acoustic भी याद रखना। क्वेश्चन नंबर 35 बड़ा है क्वेश्चन, लेकिन पढ़ते ही आप लोग कर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 35 आपके लिए बड़ा है, लेकिन पढ़ते ही आप लोग आंसर कर जाएंगे, दिक्कत नहीं आएगी। क्या है भाई? निम्नलिखित में से कौन सी इनपुट डिवाइस है जो कि यूजर को एक विशेष पेन जैसी स्टाइल के आगे पढ़ें, स्टाइल के साथ इमेज एनिमेट ग्राफ को हाथ से खींचने में सक्षम बनाता है, उसी तरह जैसे व्यक्ति पेंसिल और कागज के साथ चित्र बना रहा है, चित्र बनाता है। बिल्कुल बता दो। चलिए डिस्लाइजर जिसे हम ग्राफिक टैबलेट कहते हैं भाई, जिसकी अभी हम बहुत देर से जिक्र कर रहे थे भाई, graphic tablet is the option number पहला ही करेक्ट हो जाएगा भाई। इसमें दिक्कत, इसमें इस क्वेश्चन को पढ़ते ही आपको आंसर मिल जाएगा, पढ़ते ही मिल जाएगा, लेकिन याद जरूर रखना इसे। क्या है? बायोमेट्रिक डेटा, बायोमेट्रिक लिखा है तो biometric spoofing is the correct answer. Biometric data को एक पीस, एक मतलब टुकड़े की मतलब आर्टिफिशियल रेप्लिकेशन को बायोमेट्रिक सिस्टम में आपराधिक रूप से पेश करने या फिर एक्सेस करने के लिए करने पर करने के लिए संदर्भित करता है। मतलब डुप्लीकेट आर्टिफिशियल द्वारा, मतलब उस डिवाइस को एक्सेस करने के लिए आर्टिफिशियल रेप्लिकेशन को प्रेजेंट करता है, मतलब बार बार एक्सेस करने के लिए यूज करता है। तो और जस्ट लाइक का बोला जाए कि आर्टिफिशियल में एक चीज को आप और समझ सकते हैं कि एक सिस्टम होता है जिसका मैं नाम भूल गया, बिल्कुल DOS की तरह, डिनाइल ऑफ सर्विस की तरह ही होता है, नाम माइंड से निकल गया है। जैसे डिक्शनरी अटैक होता है ना, सेम उसी प्रकार डिक्शनरी अटैक होता है सॉफ्टवेयर में, इंटरनेट में होता है अनऑथराइज तरीके से, तो सेम वैसे ही काम करता है भाई, ठीक है। चलिए अब है क्वेश्चन नंबर 31। अब 31 ऐसा क्वेश्चन है कि हो सकता है आपको बुक में ना मिले, लेकिन यह प्रैक्टिकल बहुत आसान तरीके से किया जा सकता था। क्या है, किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी तक एक्सेस करने के लिए माउस की किस टेक्निक का हम लोग उपयोग करेंगे, मतलब वो कौन सी टेक्निक है जिसकी वजह से हमारी किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज हमें मिल जाती है। और 38 कह रहा है which of the following is not a Unicode encoding system to represent characters। Represent character के लिए हमने तीन इनकोडिंग सिस्टम पढ़े हैं, कौन कौन से? UDF-8 पढ़ा था, UDF-16 पढ़ा था, UDF-32, लेकिन UDF-48 नहीं पढ़ा है। तो आंसर ऑप्शन नंबर 4 होगा और इसका आंसर ऑप्शन नंबर 3 होगा। यानी राइट क्लिक कर दो, प्रॉपर्टीज मिल जाएगी। बिल्कुल सही है, राइट क्लिक करने पर हमें प्रॉपर्टी मिल जाएगी, ठीक है। अगला ये क्वेश्चन AGP, हमारा AGP port कितने बिट का होता है? AGP port कितने बिट का होता है? क्वेश्चन नंबर 39 तो हो जाएगा क्योंकि ये 0 से लेकर 127 बाइनरी मतलब रिप्रेजेंटेशन की बात हो रही है, तो करना आप लोग। AGP port कितने बिट का है? AGP port आपको याद हो तो मैंने क्वेश्चन कराया था, उस क्वेश्चन में पूछा था कि इनमें से कौन सा हमारे पास मदरबोर्ड का कनेक्टर या पोर्ट है जो कि लेटेस्ट के साथ साथ फास्टेस्ट भी होता है, जो कि हमारे कार्ड को एड ऑन सपोर्ट, एड ऑन मतलब कार्ड को सपोर्ट करता है। याद हो तो वहां पर स्टार्टिंग में मैंने AGP बता दिया था, बाद में चेंज किया था PCIe। अब PCIe क्यों लगा था? PCIe जो होता है वो 64 बिट का होता है, जबकि हमारा AGP 32 bit का होता है, इसीलिए ये फास्टेस्ट नहीं माना जाता अकॉर्डिंग टू PCIe के अपेक्षा। ठीक है भाई, तो इसीलिए वो क्वेश्चन हमारा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 41 और 42, ये क्वेश्चन ऐसे हैं 7 to 8 में आपको कराए जाएंगे, लेकिन अगर आए तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। आपका दोस्त है तो वो भी नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि इतना किसी ने नहीं पढ़ाया। ये बारकोड के उन टाइप्स की बात करता है और रिसेंटली पेपर में भी जुलाई में भी 1 से 2 क्वेश्चन देखने के मिले हैं और लगभग 2 क्वेश्चन हमारे मई वाले पेपर में मिले हैं। तो बारकोड का टाइप हो गया, ग्राफिक टैबलेट का टाइप हो गया, ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो अक्सर देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर है एक ऐसा बारकोड का फॉन्ट जिसमें छोटी जगह पर हमें मतलब लार्ज अमाउंट ऑफ टेक्स्ट या डेटा is compressed from, मतलब छोटी जगह पर हम ज़्यादा डेटा रख सकते हैं, तो वो हमारा डेटा मैट्रिक्स होता है। कौन सा होता है? डेटा मैट्रिक्स होता है। वहीं अगर आप जैसे अच्छा large amount, sorry PDF 4, और एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, एक चीज़ है लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, ये हमारा PDF 417 होता है, sorry first option is the correct answer. Data matrix नहीं होता, डेटा मैट्रिक्स नहीं होता, डेटा मैट्रिक्स गलत हो जाएगा। मतलब जो आईडी कार्ड्स होते हैं ना, हमारे आईडी कार्ड जैसे ड्राइविंग लाइसेंस होते हैं, उन पर जो कोड बनाता होता है उसी की हम बात कर रहे हैं, उसी की हम बात कर रहे हैं। वह बारकोड जिसमें अत्यंत छोटे आकार में 50 वर्ड को इनकोड करने की क्षमता है, जो स्वास्थ्य मतलब हेल्थ केयर और हमारी जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें यूज़ किया जाता है, हेल्थ केयर या फिर उनकी इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होता है। तो इसे आप समझ सकते हैं जो हॉस्पिटल्स वगैरह में यूज़ हम लोग करते हैं, ये होता है हमारा डेटा मैट्रिक्स। देखो मैक्सी कोड भी वैलिड है, कोडा बार भी वैलिड है। जैसे मैक्सी कोड की बात करूं तो मैक्सी कोड में हेक्सागन होता है, हेक्सागन के साथ एक आई बॉल होता है सेंटर में, ठीक है। कोडावार में हमने देखा है कि कोडावार में स्टार्ट और एंड सिंबल्स होते हैं, लगभग 4 सिंबल्स होते हैं। और तो क्वेश्चंस भी कराऊंगा मैं 7 to 8 वाली पीडीएफ में इन बारकोड के क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, तो इनके साथ आप लोग डील करेंगे तो फिर हो जाएगा। चलिए अब है आउटपुट डिवाइस, ठीक है, अब है आउटपुट डिवाइस। लगभग मान के चलिए 50% टाइम हो गया, 50%, लेकिन समय हमारे पास कम है, 1 आवर्स का समय बचा है। तो 1 आवर्स में हमारे पास 2 कंसेप्ट है, आउटपुट डिवाइस और memory. Input इनपुट और आउटपुट जो बोथ वाली उनके कम ही क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलिए, और आउटपुट में आपको बताया कि सबसे पॉपुलर हमारा प्रिंटर ही है, सबसे पॉपुलर प्रिंटर, और प्रिंटर का क्लासिफिकेशन हम लोगों ने दो मेथड से किया है, according to speed, according to technology. यहाँ से हमारा हो जाएगा। चलिए बता देंगे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कंप्यूटर प्रोग्राम जो प्रिंट जो आपको टेम्पररी रूप से बफर में स्टोर करके उनको सीक्वेंस करता है, साथ ही साथ में जब प्रिंटर इसे प्रोसेस करने में सक्षम होता है तो प्रिंटर को भेज देता है। सर प्रिंट बफर होता है या print spool is the correct answer, क्योंकि प्रिंट बफर होगा, एक प्रिंट बफर होता है, एक प्रिंट स्पूल होता है, दोनों का मैं आपको तो मतलब बता देता हूं। बफर स्टोरेज का काम करेगा और इन प्रिंटिंग जॉब्स को, और बफर स्टोरेज का काम करेगा, लेकिन इसमें बफर ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए हमें स्पूल को लगाना पड़ा, ठीक है ना। स्पूल, क्योंकि बफर और spool just like a similar काम करते हैं, लेकिन इनमें थोड़ा डिफरेंस भी है। डिफरेंस क्या है कि हमारा जो स्पूल होता है वो हमारे प्रिंटिंग जॉब्स को मैनेज करने का काम करता है, और हमारे Memory में स्टोरेज करने का काम हमारा प्रिंट बफर के द्वारा किया जाता है भाई, ठीक है। चलिए, एलईडी लाइट प्रिंटर यूज, तो आपको पता है एलईडी मतलब लाइट एम्बेडिंग डायोड होता है, लाइट एम्बेडिंग डायोड होता है, यानी option number second is the correct answer, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। Which one of the following printer generally use for low cost for colour printer, मतलब एक जो कलर छपाई की जो लागत है ना वो बहुत कम हो, तो वो कौन सा हमारा प्रिंटर होगा। तो आपको पता है कि प्लॉटर बहुत बड़े लेवल पर प्रिंट करता है, प्लॉटर बड़े लेवल पर प्रिंट करता है, और कैरेक्टर प्रिंटर डॉट मैट्रिक तो ये तो होगा नहीं, और जी हम ये वाला जो है वो ब्लैक एंड हमारा डॉट मैट्रिक तो आएगा नहीं भाई कलर प्रिंटिंग में। तो कलर में वैसे भी ऑप्शन एक ही है, इंकजेट। प्लॉटर बड़े लेवल पे करता है लेकिन प्लॉटर प्रिंटर नहीं होता, ये आप लोग जानते हैं। चलिए, वीजीए क्या है सर? वीजीए हमारे मॉनिटर को कनेक्ट करने का एक पोर्ट होता है। वीजीए मतलब क्या होता है? वर्चुअल ग्राफिक एरे होता है, वर्चुअल ग्राफिक एडेप्टर एरे, मतलब virtual graphic array. Virtual लगाएं या वीडियो लगाएं, दोनों भाई, दोनों में फंसा रहा है। वर्चुअल लगाएं या फिर हम वीडियो लगाएं, क्योंकि दोनों ऑप्शन ऐसे हैं, दोनों में बड़ा कंफ्यूजन होता है। दोनों में कभी कभी इतना कंफ्यूजन होता है कि हम वर्चुअल के साथ जाएंगे या फिर वीडियो के साथ जाएंगे। तो हमारा जो मॉनिटर है वो वीडियो देता है, वर्चुअल नहीं देता, वीडियो देता है, तो वीडियो ग्राफिक एरे होगा, यानी option number third is the correct answer.
वीडियो लगाएंगे। सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 आराम से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 बता दो, क्वेश्चन नंबर 7 बता दो। Which of the following is not a printer issue? Printer issue नहीं है, प्रिंटर का एरर नहीं है। पहला है पेपर जैम, पेपर फंस जाना। दूसरा ऑप्शन है टोनर कार्ट्रिज खाली होना। हमारा टोनर कार्ट्रिज जो होता है, देखो आपको पता है कि अगर मैं थोड़ा सा आपको याद दिलाऊं तो हमने जैसे डॉट मैट्रिक पढ़ा, तो डॉट मैट्रिक के लिए हमने पढ़ा है कि हमारे पास जो प्रिंट करता है, जो प्रिंट करता है वो हमारा रिबन होता है। क्या होता है? रिबन है। डॉट मैट्रिक के लिए हमने पढ़ा है रिबन है, ठीक है। वहीं अगर आप ध्यान दें तो हमने लेज़र के लिए, लेज़र प्रिंटर के लिए हमने टोनर कार्ट्रिज पढ़ रखा है, ठीक है ना। और हमने इंकजेट के लिए, जो इंकजेट प्रिंटर होता है वो प्रिंटिंग के लिए हमने इंक कार्ट्रिज पढ़ रखा है। बस यहीं से काम हो जाएगा हमारा, ठीक है। चलिए, तो टोनर कार्ट्रिज खाली है, इशू है, cable are not properly connected, you have not have access to the printer, यानी आपके पास कोई प्रिंटर एक्सेस ही नहीं है, तो प्रिंटर एक्सेस नहीं है तो आप इसके साथ चले जाएंगे, प्रिंटर एक्सेस नहीं है इसके साथ चले जाएंगे। हाँ, जब प्रिंटर एक्सेस ही नहीं कर सकते तो प्रिंटर का एरर समान ही नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर 4 ही करेक्ट हो जाएगा। यानी प्रिंटर एक्सेस नहीं कर पा रहे तो फिर आप एरर को कैसे डिफाइन करोगे। चलिए, फास्टेस्ट प्रिंटर मतलब जिसकी स्पीड ज़्यादा है। अब स्पीड के आधार पर हमने तीन प्रकार के प्रिंटर पढ़े थे, एक तो CPS वाले जो कैरेक्टर बेस्ड चलते हैं, एक LPM वाले जो लाइन पर मिनट होते हैं, एक PPM वाले। PPM fast होता है जो एक मिनट में एक पेज को करते हैं। और एग्जाम्पल में हमारे पास लेज़र था, तो लेज़र होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। सर 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, वेरी गुड, बहुत अच्छे, 100 हो गए तो अच्छी बात है। चल, इंकजेट और बैंड प्रिंटर किस कैटेगरी में रखें? इंकजेट बैंड, देखो अगर इंकजेट को इंक कैरेक्टर में तो रखा नहीं जाएगा, लेज़र में रखा नहीं जाएगा। कैरेक्टर में हमारे पास डॉट मैट्रिक आता है, कैरेक्टर में हमारे पास डॉट मैट्रिक आता है तो लाइन में चला जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर 4 होगा। लाइन में चला जाएगा तो ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। याद रखना, जैसे कैरेक्टर में हमारे पास डॉट मैट्रिक डिजिबल आती है, लेज़र में हमने पढ़ ही लिया है जो कि PPM में आता है। इसी प्रकार देखो question number 10 just like a similar है, यानी डॉट मैट्रिक और सॉलिड फॉन्ट। डॉट मैट्रिक हमारा कैरेक्टर प्रिंटर में आता है, अभी मैंने आपको बोला था, तो इसका आंसर सीधा सेकंड हो जाएगा, इसमें दिक्कत नहीं आएगी। और हाँ, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट ज़रूर पूछे जाते हैं, तो इसीलिए इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट को ज़रूर आप लोग याद रखना, क्योंकि इम्पैक्ट का मतलब होता है कि फिजिकल पॉइंट से जो इसमें आपने डॉट मैट्रिक और डिजिबल को अपनी पॉकेट में रखा है। अगर आप बाकी देखेंगे तो आप बताएंगे कि सर नॉन इम्पैक्ट में आपने दो चीज़ों को रखा है, लेज़र और इंकजेट, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है इम्पैक्ट है, इम्पैक्ट में आप डॉट मैट्रिक को सीधे ले जाएंगे, dot matrix is the correct answer. अगला laser printer used at create Create image on printed image paper, printed image sorry paper पर इमेज को प्रिंट करने के लिए हमारा लेजर प्रिंटर किसका यूज? लेजर प्रिंटर तो अभी बताया था लेजर प्रिंटर किसके? Sir toner is the correct answer. Inkjet होता तो इंक कार्टेज लग जाता, डॉट मैट्रिक है तो आपका रिबन लग जाएगा, जो बताया वही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर है आपका 13, एलईडी कंज्यूम, एलईडी हमारा पावर कंज्यूम करता है, तो आपको पावर कंजप्शन के रिगार्डिंग मैंने एक चीज बताई थी कि सीआरटी में पावर कंजप्शन ज़्यादा, उसके बाद एलईडी में, और उससे कम एलसीडी में। सबसे कम पावर कंजप्शन कौन करता है सर? एलईडी, एलसीडी, एलसीडी से ज़्यादा एलईडी और सबसे ज़्यादा सीआरटी। ठीक है, तो यहां से आप बता दो कि एलसीडी, सीआरटी और एलईडी की तुलना में, एलसीडी, सीआरटी और एलईडी की तुलना में कम पावर कंजर्व करता है, यानी कम करता है, बराबर नहीं करता। इसमें पावर का यूज बहुत कम किया जाता है। चलिए आगे है क्वेश्चन नंबर 14, जिसमें ऑड वन आउट पूछा है। अब ऑड वन आउट का मतलब तो पता है आपको, यानी चार ऑप्शन में तीन एक कैटेगरी में जाएंगे और एक अकेला एक में जाएगा। तो यहां पर देखो इंकजेट है, लेजर है, एलईडी, ये तीनों के तीनों हमारे नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हैं, लेकिन सीआरटी हमारा मॉनिटर होता है, एलईडी प्रिंटर और मॉनिटर दोनों होता है, तो सीआरटी मॉनिटर है, तो इसीलिए हमारा ये आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 15 है, क्या है? कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन को पेज पर इमेज के रूप में ट्रांसलेट करने के लिए output device sir printer is the correct answer. लेकिन प्रिंटर ऑप्शन में नहीं, तो हम लोग प्लॉटर के साथ जाएंगे, क्योंकि हमारे इंफॉर्मेशन को पेपर पर ले जा रहा है, तो पेपर पर ले जाना मतलब प्रिंट करना, और प्रिंटिंग के लिए हमें पता है कि प्रिंटिंग लगेगा, लेकिन प्रिंटर ऑप्शन में नहीं है, तो प्लॉटर जस्ट लाइक सिमिलर है क्योंकि बड़े लेवल पे काम करता है। और प्लॉटर के लिए मैंने आपको दो टर्म बताए थे, जब बड़े लेवल पर प्रिंटिंग की बात आए या फिर आपके क्वेश्चन में CAD यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन, तब आप सीधा प्लॉटर लगा देना। अगर आपको प्लॉटर ना मिले ऑप्शन में तो 3D लगा देना, 3D printer हो जाएगा। ठीक है भाई, आगे है question number most portable computer, मतलब वो हमारे मॉनिटर का कौन सा टाइप है जो मोस्ट पोर्टेबल होता है। मोस्ट पोर्टेबल का मतलब है कि आप एक जगह से दूसरी जगह आराम से ले जा सकते हो। तो CRT है, पावर कैपेसिटर है, पावर कैपेसिटर हमारा मॉनिटर नहीं होता, फ्लैट पैनल डिस्प्ले होते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा। डेटा प्रोजेक्टर आपको पता है, प्रोजेक्टर तो हैंग कर दिया जाता है। CRT TV type के बड़े मॉनिटर होते हैं, तो थर्ड आपको क्लियर नजर आ रहा होगा, थर्ड आपको क्लियर नजर आ रहा होगा। ठीक है, चलिए तो ये भी हो जाएगा, CRT भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, CRT भी हो जाएगा, क्योंकि CRT में आपको पता है कि इमेज को जनरेट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक गन्स का यूज करते हैं, यानी बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन का यूज किया जाता है इमेज को रिप्रेजेंट करने के लिए। ठीक है, तो मैं सीधा पूछता हूँ क्वेश्चन नंबर 20 बता दो, which of the following are also called internal font या फिर inbuilt font for a printer. Printer के लिए इंटरनल फॉन्ट के साथ साथ हमारा इनबिल्ट फॉन्ट भी बोला जाता है। फॉन्ट हम लोगों ने दो पढ़े थे, अगर आपको याद हो तो दो फॉन्ट पढ़े थे, एक सॉफ्ट फॉन्ट पढ़ा था, एक रेजिडेंस फॉन्ट पढ़ा था। देखो रेजिडेंस फॉन्ट ऐसा था जो मैन्युफैक्चरर यानी जब प्रिंटर बनता है उसी समय इंस्टॉल किया जाता है। और अगर हम बोलें सॉफ्ट फॉन्ट तो ऐसा फॉन्ट होता है जिसे हम इंटरनेट से डाउनलोड करके स्टोर कर लेते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जब बनता है तभी उस फॉन्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, तो रेजिडेंस होगा, रेसिडेंस, हाँ, ऑप्शन नंबर 4 is the, हाँ अगर आप इंटरनेट से डाउनलोड करके जिस फॉन्ट की बात करते तो उसके इसमें हमारा सॉफ्ट फॉन्ट हो जाता। क्वेश्चन नंबर 21, डैश प्रिंटर एक प्रकार के कागज का प्रयोग करता है जिसमें प्रत्येक तरफ छेद, मतलब छेद चारों, मतलब दोनों साइड छेद होते हैं। और या फिर हम बोले कि ऐसा पेपर जो कंटिन्यूअस पेपर का यूज करता है, कंटिन्यूअस, तो डॉट मैट्रिक ही है भाई वो प्रिंटर हमारा डॉट मैट्रिक। रेलवे में जाएंगे या किसी का आप जो बिल कटवाने जाते हैं ना, वहां पर मोस्ट ऑफ the case में आपका यही प्रिंटर हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, अब कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 22 हो जाएगा, 22 यानी 22। दिक्कत आएगी क्या 22 में दिक्कत आ रही है क्या?
यानी सिमुलेटेड डिवाइस है। सिमुलेटेड का मतलब होता है वर्चुअल फील कराया जाता है। सिमुलेटिंग एक ऐसा डिवाइस होता है जो वर्चुअली फील होता है, यानी होती नहीं है लेकिन फील ऐसा ही होता है। तो यानी फिजिकल कनेक्टर नहीं होता, हमारे प्रिंटर के साथ फिजिकली कनेक्ट नहीं होता, तो जाहिर सी बात है वो वर्चुअल प्रिंटर होगा। वो वर्चुअल सिमुलेट जैसे ही आया ना, आपको तुरंत समझ जाना चाहिए कि वर्चुअल की बात हो रही है। चाहे तो आपको याद हो कि हम जो ड्राइविंग सीखते हैं ना ड्राइविंग स्कूल के अंदर, तो पहले वर्चुअल आपके पास जो इंटरफेस होता है वहाँ पर आपको ड्राइविंग सिखाई जाती है, उसके बाद आपको रोड पर दिया, यानी पहले ही नहीं हो। जैसे हेलीकॉप्टर में जो पायलट होता है, डायरेक्ट हेलीकॉप्टर नहीं देते कि भाई सीख ले, जैसे हम लोग बाइक और साइकिल पर सीधे बिठा देते हैं कि भाई बैठ जाओ, एक्सेलेटर कर दे भाई, तो क्या होता है आप लोग जानते हैं। ऐसे ही अगर हेलीकॉप्टर और एरोप्लेन में होता रहा तो फिर डेली एक्सीडेंट होंगे। तो उसमें वहाँ पर सिमुलेटिंग चलता है, यानी वर्चुअल, बिल्कुल ऐसा लगता है कि हम लोग मतलब जो हेलीकॉप्टर से एरोप्लेन्स को ही उड़ा रहे हैं, तो सेम फीलिंग आती है, ठीक है ना। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर 23, प्रिंटर का कौन सा कंपोनेंट जो आपके पेज को दोनों साइड प्रिंट करे? सर डुप्लेक्सर is the, जब डुप्लेक्सर की बात आए तो बोथ साइड प्रिंटिंग की बात आती है, बोथ साइड, दोनों साइड। चलिए मैंने जिस चीज के बारे में आपको जिक्र किया था उसका क्वेश्चन नंबर 24 है। क्या है कि dash for printer can purchase from store या फिर डाउनलोड फ्रॉम the internet, यानी इनमें से कौन सा फॉन्ट है जो प्रिंटर में इंस्टॉल किया जाता है, या तो आप परचेज करिए स्टोर से या फिर इंटरनेट से डाउनलोड करके। तो दो फॉन्ट बताए थे, एक तो रेजिडेंस था जो आपके मैन्युफैक्चर या फिर इनबिल्ट जैसे इंटरनल फॉन्ट भी बोलते हैं, और दूसरा सॉफ्ट था जिसे हम मार्केट से डाउनलोड कर स्टोर से इंस्टॉल करके करते हैं या फिर इंटरनेट से डाउनलोड करके। तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर है 25, आपको इंटरनेट की स्पीड के आधार पर बताना है घटते क्रम में, यानी पहले जिसकी स्पीड ज़्यादा, अब स्पीड आपको पता है लेज़र प्रिंटर की ज़्यादा है, उससे कम इंकजेट की और सबसे कम इसमें डॉट मैट्रिक की होगी। और ये ग्रेटर देन ही साइन बताएंगे ना, आप यही देखेंगे तो ऑप्शन नंबर फोर्थ में भी यही साइन है, लेकिन वहां पर लेस देन वाले हैं, आपके लेस देन वाले हैं। तो जल्दबाजी में आप ऑप्शन नंबर 4 को मत लगा देना, क्यों? क्योंकि वहां पर लेस देन की बात हो, लेस देन मतलब कम होता है, ग्रेटर मतलब बड़ा होता है। तो बड़ा लेजर है, लेजर की स्पीड ज़्यादा है तो उसी को हम पहले रखेंगे, और लेजर ppm में आता है, ठीक है, तो इसीलिए हम ऐसे भी रखते हैं।
लास्ट क्वेश्चन है I think, what is the purpose of print buffer and spool. जो मैंने स्टार्टिंग पहला क्वेश्चन किया था ना, और एंड भी उसी क्वेश्चन से हो रहा है। क्या है? To hold the memory location of the information to print, to hold address of the information to print, to hold information to print, to hold margin detail of the content print. ये बात गलत है, तो आपको अंदाजा हो रहा होगा Memory लोकेशन में इंफॉर्मेशन जो जिन इंफॉर्मेशन को हम लोग प्रिंट करना चाहते हैं, जिन इंफॉर्मेशन को हम लोग प्रिंट करना चाहते हैं उस इंफॉर्मेशन को होल्ड करने का काम करता है। यानी आप इन इंफॉर्मेशन को ऐसे कह सकते हैं कि जो प्रिंटिंग जॉब्स होती है ना, प्रिंटिंग जॉब्स उनको होल्ड करने का काम करता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा 26 का। अब बचा हमारे पास बोथ, यानी ऐसे डिवाइस जो इनपुट के साथ साथ आउटपुट भी होते हैं। ठीक है भाई, भाई बता दो ग्रीन कलर जैक, ग्रीन कलर जैक audio में किसके लिए यूज होता है? देखो ग्रीन स्पीकर के लिए यूज होता है। हमारा ग्रीन है ना, वो हम लोग स्पीकर के लिए यूज करते हैं। ग्रीन हमारा स्पीकर का हो जाएगा। अगर हम माइक्रोफोन की बात करें तो माइक्रोफोन में रेड लगता है। एक और होता है लाइन इन, लाइन इन के लिए हमारे पास ब्लू होता है। कैसा होता है? ब्लू। ठीक है, यानी माइक्रोफोन के केस में हमारे पास दो हैं, एक रेड है दूसरा ब्लू है। ठीक है, और यहाँ पर पूछा भी यही जा रहा है कि साउंड इन करना है और लाइन इन करना है, तो अगला क्वेश्चन यही है, तो आंसर ऑटोमेटिक आप लोग ब्लू लगा देंगे। मैंने एक स्टेप आपको पहले ही बता दिया। ठीक है, मैंने एक स्टेप आपको पहले ही बता दिया। Which one of the following is not a computer? Computer port नहीं है। तो कंप्यूटर पोर्ट में अगर आप जाओगे तो बैकअप नाम का कोई पोर्ट नहीं होता, क्योंकि पोर्ट मतलब फिजिकल पॉइंट होता है। पोर्ट मतलब कोई फिजिकल पॉइंट होगा। यूएसबी फिजिकल है, प्रिंटर या फिर पैरेलल फिजिकल है, ईथर और नेटवर्क भी फिजिकल है, लेकिन बैकअप नाम का कोई फिजिकल नहीं होता। ठीक है, चलिए पोर्ट का मतलब क्या होता है, पोर्ट से क्वेश्चन से। अब ये क्वेश्चन नंबर 5 भी कर जाओगे, 5 में दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, क्वेश्चन नंबर वैसे 6 आपको स्टार्टिंग में करा दिया था इनपुट डिवाइस के अंदर, फिर भी आप कर दीजिए, एक्सप्लेन कर दिया था बट डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था। क्वेश्चन क्या है कि 3D computer graphic में हमें एसेलरेशन करना है, एसेलरेशन में करना है कंप्यूटर में वीडियो कार्ड संलग्न करने के लिए किस पोर्ट का यूज करेंगे। तो आपको बताए हमें ग्राफिक कार्ड लगाना है तो AGP port का हम लोग यूज करते हैं। मैंने आपको बताया था कि जब हम ग्राफिक कार्ड कंप्यूटर में ऐड करें तो हमारे मतलब कनेक्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पोर्ट यूज होता है उसका नाम AGP होता है। क्या होता है? AGP। Full form में इसका डेफिनेशन होता है।
ऐसी कौन सी डिवाइस है जो इनपुट के साथ साथ आउटपुट भी है? ऐसी कौन सी डिवाइस है जो इनपुट के साथ साथ आउटपुट भी है? चलिए, तो आप बोलेंगे सर प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है, माउस इनपुट डिवाइस है, वीडियो को हम मॉनिटर कहते हैं तो मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, Memory हमारी इनपुट आउटपुट दोनों में आती है, तो यही आंसर हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। वीडियो ध्यान रखना वर्चुअल डिस्प्ले यूनिट होता है, जैसे हम मॉनिटर कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉनिटर कहते हैं। कंप्यूटर की जो टच स्क्रीन की टेक्नोलॉजी कौन सी डिजिटल नाम से नहीं है, ठीक है, छोड़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, सीधा मैं आगे बढ़ता हूँ। आगे क्वेश्चन नंबर 11 करिए। Which of the following is not a way to connect mouse to the computer? हमें माउस को कंप्यूटर से कनेक्ट करना है, माउस को कंप्यूटर से कनेक्ट करना है। अगर आपको याद हो तो माउस और कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए हम लोगों ने PS2 connection पढ़े थे, PS2, जिसमें I think 6 whole या पिन होती है, 6। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, इसका आंसर थर्ड होगा। Which type of cable connector is not used to connect monitor to the computer? यानी इनमें से कौन सा कनेक्टर है जो मॉनिटर को हमारे कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए यूज नहीं होता या नहीं किया जाता? आपको पता होगा मॉनिटर के कनेक्टर हमारा VGA है, DVI, HDMI, तीनों के तीनों होते हैं। और PS2 आप सभी को अभी प्रीवियस क्वेश्चन में ही बताया था कि ये कीबोर्ड और माउस दोनों को कनेक्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। चलिए यहां पर हो जाता है हमारा समाप्त। अब लास्ट कंसेप्ट बचा Memory. क्या बचा है? Memory. Memory में दो ही कंसेप्ट हैं, एक Memory का क्लासिफिकेशन जिसमें दो हमारे पास है, ये Memory, और दूसरा है ये Memory के स्पीड के आधार पर, ठीक है, स्पीड के आधार पर, और दूसरा Memory यूनिट की बात करता है। Memory यूनिट में bit, nibble, byte, kilobyte, mega, giga, tera, peta, hexa, ऐसे ही करते हैं ना, बस ऐसे ही याद रखना है। चलिए पहला ही क्वेश्चन Memory से रिलेटेड है, आंसर कर दीजिएगा। यानी चुम्बकीय यानी मैग्नेटिक टैप स्टोरेज का मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है। जो मैग्नेटिक टैप होता है उसका हम यूज मेन रूप से क्यों करते हैं? बैकअप के लिए, नए प्रोग्राम को इंस्टॉलेशन के लिए, ऐसे सॉफ्टवेयर के लिए जिसका हम कभी यूज ना करें, या फिर डेटा प्रोसेसिंग के लिए। तो मैग्नेटिक टैप, अगर हाईली स्टोरेज की बात आए तो मैग्नेटिक टैप को ही हम लोग डील करते थे, जिसका स्टोरेज हमारे पास होता है 185 TB के बराबर। Backup is the correct answer, option number first. अगला question, question number second, optical storage technique is used, मतलब ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया कौन कौन से हैं, वो कौन सी डिवाइस है जो ऑप्टिकल में यूज होती है। आपको पता है ऑप्टिकल में हमने CD, DVD और BD, जिसे हम VRD भी कहते हैं। तो ऑप्शन ढूंढोगे ऑप्टिकल मतलब CD is the correct, ये मिल रहा है भाई, क्योंकि मैग्नेटिक में आपने फ्लॉपी हार्ड डिस्क और मैग्नेटिक डिस्क पढ़ी है, और ऑप्टिकल में तो एक ही आएगी भाई। SSD flash based device होती है, फ्लैश बेस्ड, ठीक है ना। ऑप्टिकल में हमें पढ़ा अभी बताया था CD, DVD और हमारा BD होता है, तो ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, आगे पढ़ें। डेटा that store, हाँ जी चलिए क्वेश्चन नंबर 5 भी कर दो, 5 भी अच्छा है। Data that store in RAM, RAM में डेटा स्टोर होता है। नॉन वॉलेटाइल है, नॉन वॉलेटाइल का मतलब परमानेंट स्टोर, गलत बात है। केवल वहां रहता है जब बिजली चालू है, बिजली बंद होने कुछ मिनट के बाद रहता है, गलत। स्थायी मतलब परमानेंट रहता है, ये बात भी गलत, तो ये गलत, ये सही हो जाएगा। यानी जब तक रहेगा, जब तक पावर रहेगी, जब तक सूरज चांद रहेंगे तब तक नहीं रहेगा, पावर रहेगी तब तक रहेगा भाई, ठीक है ना। चलिए अगला है question number 6, data stored in which of the following memories can not be changed. मतलब वो कौन सा डेटा स्टोरेज Memory है जिसे आप चेंज नहीं कर सकते। और हाँ भाई, थोड़ा आज सुबह बहुत जल्दी हुए थे तो देख लेना सुबह क्लास, अगर जल्दी नींद खुल गई तो जल्दी ले लूँगा भाई, अदरवाइज आपको मैसेज मिल जाएगा सुबह की क्लास का। सुबह हमें रीजनिंग के कंसेप्ट बताने हैं आपको, सुबह हमें रीजनिंग के कंसेप्ट बताने हैं आपको, तो ठीक है देख लूँगा भाई मैं, क्योंकि आज बॉडी बहुत थक चुकी है।
तो क्योंकि अभी ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ से सीधा खाना खा के सो जाऊँगा, थोड़ा सा काम और बचा है तो वो भी करना पड़ेगा, क्योंकि आपका PDF upload करना है अभी, तो वो भी कर दूंगा, तो थोड़ा वक्त लगे। तो अगर मॉर्निंग एब्सेंट हो जाए नाराज़ मत होना, रीजनिंग वाले कंसेप्ट को हम लोग डील कर लेंगे भाई, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 6, सुबह की क्लास का मैसेज आ जाएगा। जिन लोगों को मैथ्स और रीजनिंग पढ़ती है ना 8 बजे, तो कोशिश वैसे ही 50-50 का चांस है, जिस हिसाब से मेरा बॉडी है ना, तो 50-50 का चांस है कि अगर हो गया तो ले लेंगे भाई, ठीक है। चलिए, चेंज नहीं होता तो रोम में चेंज नहीं होता, आपको पता है रोम में डेटा चेंज नहीं होता, तो क्यों? क्योंकि रोम हमारा नॉन वॉलेटाइल कैटेगरी में, ये हमारा प्राइमरी मेमोरी का अपवाद है। निकिता thank you sir, मेरा 23 जुलाई CPCT आपकी वजह से निकला था, निकल जाता भाई, चीज़ों को फॉलो करोगे आराम से निकल जाएगा। चलिए, फ्लैश Memory प्राइमरी में आती है? बिल्कुल नहीं। वॉलेटाइल में आती है? बिल्कुल नहीं। मैग्नेटिक में आती है? बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं आती? तो नहीं आती भाई। फ्लैश Memory हमें पता है SSD हम लोग बोलते हैं, तो टर्सरी में आएगी। किस में आएगी? टर्सरी में आ जाएगी। अब जब आती नहीं है तो हम क्या करें भाई, क्योंकि वॉलेटाइल का मतलब होता है पावर डेटा, पावर रहेगी डेटा रहेगा, अदरवाइज नहीं रहेगी, तो फ्लैश में डेटा रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 है कि how CPU read the information from secondary memory, मतलब हमारा CPU secondary memory से डेटा कैसे रीड करता है। तो आप सभी को पता है कि अगर स्पीड को ध्यान में रखते हुए आप देखें तो CPU को बेस बनाते हुए ये हमारे पास रजिस्टर्ड होता है, यहाँ पर हमारे पास कैश मेमोरी होती है, कैश के बाद मेन मेमोरी आती है और मेन के बाद ये सेकेंडरी मेमोरी रहती है। तो हमारा CPU direct connect रहता है हमारे मेन मेमोरी से। तो क्या होता है, सेकेंडरी से डेटा पहले मेन में आएगा, उसके बाद CPU से क्या करेगा, फैच करेगा। आपने मशीन साइकिल में पढ़ा हुआ कि इंस्ट्रक्शन को मेन मेमोरी से फैच किया जाता है। तो पहला ऑप्शन करेक्ट है कि first information is transfer to main memory then CPU reads, CPU से रीड कर लेगा भाई, ठीक है। चलिए तो भाई अगला क्वेश्चन आप कर जाएंगे, जब प्रोसेसर उनका उपयोग करता है तो डेटा प्रोग्राम कहाँ स्टोर होते हैं। यानी हमारा प्रोसेसर किसी प्रोग्राम या डेटा का यूज कर रहा है तो जब मतलब यूज करते हैं तो टेम्पररी स्टोरेज होता है, और टेम्पररी स्टोरेज के लिए हमारे पास मेन मेमोरी है, जिसका एग्जाम्पल आपके पास रैम है भाई, ठीक है, रैंडम एक्सेस Memory. क्लियर, दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
यहां पर देखो, निम्नलिखित में से एक कंप्यूटर इनबिल्ट कंपोनेंट को संदर्भित करता है। इनबिल्ट मतलब इंटरनल कंपोनेंट है जो डेटा प्रोग्राम को क्या करता है, स्टोर करता है। डेटा प्रोग्राम को स्टोर करे, डेटा प्रोग्राम को स्टोर कर ले मतलब Memory. और Memory केस में आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है जिसे हम प्राइमरी बोले। अगर आप इंटरनल में जाते तब भी यही आंसर होता, वैसे बस के साथ आप इंटरनल में चले जाते, बट प्राइमरी ज़्यादा, क्योंकि स्टोरेज मतलब प्राइमरी, Memory या फिर Memory होता तब भी हम स्टोरेज के साथ होल्ड कर जाते। चलिए इस क्वेश्चन को आप लोग खुद करना, इस क्वेश्चन को आप लोग खुद करना, ठीक है। मैं कराता हूं आगे क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 क्या है भाई? मोस्ट वॉलेटाइल पूछा है, वो कौन सी Memory है जो मोस्ट वॉलेटाइल है? अब मोस्ट वॉलेटाइल का मतलब है, वॉलेटाइल का मतलब क्या होता है सर? वॉलेटाइल का मतलब होता है कि लाइट गई डेटा गया। वॉलेटाइल का मतलब है कि लाइट गई डेटा गया। आपको याद हो तो हमने एस रैम और डी रैम दो प्रकार की रैम पढ़ी थी। जो एस रैम होता है वो स्टैटिक रैंडम एक्सेस Memory होता है और डी रैम होता है वो डायनेमिक होता है। इनकी क्वालिटी क्या है? क्वालिटी ये है कि स्टैटिक को हमें बार बार रिफ्रेश नहीं करना पड़ता और डायनेमिक को बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है। डायनेमिक हमारा कैपेसिटर से बना, ये फ्लिप फ्लॉप से बना है, तो इसी रीजन की वजह से डी रैम मोस्ट वॉलेटाइल होती है। मोस्ट वॉलेटाइल का मतलब है कि बहुत जल्दी डेटा को इरेज कर देती है, ठीक है। चलिए अभी जो कंसेप्ट आपको समझाया उसी के सिमिलर है question number 13, which of the following memory does not require refreshing. कौन सी Memory जिसको रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं होती? तो आंसर हो जाएगा एस रैम। अभी बताया था एस रैम को हमें रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आपको ये समझ में आ गया तो इसी के आधार पर क्वेश्चन नंबर 14 है। 14 में क्या पूछा जा रहा है? ऐसी Memory जो कैपेसिटर का इस्तेमाल करती है और जिसे रिफ्रेश करना पड़ता है लगातार। अब जिसे रिफ्रेश करना पड़ता है कैपेसिटर से बनी है, आप बोलोगे sir D RAM is the correct answer. यानी एक दूसरे से कंसेप्ट जुड़े हुए हैं। अगर आपको समझ में आती है तो क्वेश्चन नंबर 15 आप आराम से कर जाओगे। क्या पूछा है? Memory प्रति सेकंड में कई बार रिफ्रेश होनी चाहिए, यानी हमें इस Memory को रिफ्रेश करना पड़ता है। रिफ्रेश करना पड़ता है तो हमारा डी रैम आता है, ऑप्शन में डायनेमिक है, आराम से हो जाएगा। यानी कंसेप्ट एक है लेकिन उनके पूछने के तरीके अलग अलग हो जाते हैं, बट बेस वही निकलेगा, ठीक है। चलिए तो अब आपको मेन क्वेश्चन नंबर 16 करना है। Which of the following is true with reference to रीड ओनली Memory, मतलब रोम के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा ऑप्शन सही है। अब ये बेस, ये आज का जो क्वेश्चन का पैटर्न है ना, वो इस प्रकार से पूछे जाने का पैटर्न आने वाला है जल्दी 2024 में, तो आपको मिल जाएंगे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे। इसमें क्या अक्सर अभी जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, एक स्टेटमेंट को देके हमारे चार ऑप्शन वो भी कीवर्ड के फॉर्म में रख देते हैं। अब क्या होगा कि अब चार ऑप्शन को एज अ सेंटेंस बनाएंगे, एज अ स्टेटमेंट बनाए जाएंगे। तो स्टेटमेंट में आप पता है कि चारों स्टेटमेंट में चार कंसेप्ट होते हैं, फिर आपके लिए वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं टफ कैटेगरी में चला जाएगा भाई, ठीक है। चलिए क्या बोला है, रीड ओनली Memory, जो पता है उसी से चले जाओ। क्या रोम वॉलेटाइल Memory है? नहीं, रोम नॉन वॉलेटाइल है। हमें बताना है सही, हमें बताना है सही, तो ये गलत है, ये हम लोग जानते हैं। पहला ऑप्शन पढ़ोगे, instruction that are required to start computer store in a ROM, ये बात सही है, यानी हमारे कंप्यूटर को शुरू होने के लिए जो इंस्ट्रक्शन ज़रूरी होती हैं वो रोम में स्टोर होती हैं, ये बात बिल्कुल पूरी तरीके से सत्य है, यही आंसर है और यही हो जाएगा। रोम में टेम्पररी स्टोरेज होता है? बिल्कुल नहीं। रोम ओनली कंप्यूटर में होती है? बिल्कुल नहीं। तो पहला ऑप्शन करेक्ट है भाई, सत्य है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 बता दो। अगर आप स्टोरेज कैपेसिटी के आधार पर बात करो तो इनमें से सबसे कम स्टोरेज कैपेसिटी किसका है? देखो अगर मैं आपसे बोलूं तो सीडी का स्टोरेज कैपेसिटी 700 MB होता है और फ्लॉपी डिस्क का 1.44 MB होता है। अगर हम ब्लू रे डिस्क की बात करें तो 25 GB और 50 GB दो लेयर के बेस्ड हो। और अगर हम DVD की बात करें तो 4.7 GB और एक 19 पॉइंट कुछ GB होता है, ठीक है। तो आप सबसे ज़्यादा सबसे कम कैपेसिटी पूछा है, लोएस्ट, तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट होगा। अगर हाईएस्ट पूछा जाता तब भी हम लोग लगा देते, लेकिन आपको सबसे ज़रूरी है कि हमारे जो मेमोरीज हैं उनका स्टोरेज कैपेसिटी एक्चुअली में होता कितना है वो पता है तो फिर आप बता देंगे। डीवीडी डैश का स्थान लेता है, यानी डीवीडी स्थान लेता है, यानी किसको अपग्रेड करके डीवीडी बनाएगा? सर सीडी को। Option number first is the correct answer, यानी सीडी। सीडी आपको पता है कैसे डेटा को रखता है। जैसे हमारे डीवीडी में आप सभी को पता है कि डीवीडी में हमारे पास जो डेटा आता है वीडियो डेटा आता है। कैसा आता है? We for video versatile दोनों होता है। इसमें मोस्ट ऑफ the case हम वीडियो डेटा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर सीडी में जो डेटा आता है वो ऑडियो डेटा, ऑडियो डेटा के बाद इमेज जो डेटा रहता है वो भी आता है। लेकिन आपको याद हो कि वीडी की क्वालिटी थी कि वीडी में HD data आता है, हाई डेफिनेशन का डेटा अगर हमें स्टोर करना है तो हम वीडी के साथ जाते हैं, ब्लू रे डिस्क के साथ, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर 19 है, क्या कह रहा है भाई, डैश यूजर, डैश जो यूजर है वो मॉडिफाई रीड ओनली Memory है जिसे आप चेंज कर सकते हो, मतलब ऐसा रोम का टाइप है जिसे आप चेंज कर सकते हो। भाई अगर आप ऑप्शन इतने पढ़ते ही आप ऑप्शन के साथ डील करते तो आपको आंसर पहला ही नजर आ जाता। पूछो क्यों? क्योंकि रोम के टाइप में सिर्फ एक ही ऑप्शन वैलिड है, वो भी EEPROM है, बाकी ऑप्शन वैलिड नहीं है, तो हम उनके साथ डील नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारी बरादरी में सेट ही नहीं हो रहा है। अब जो सेट ही नहीं हो रहा है तो हटा दो साइड से भाई। चलिए अब इनमें से कौन सी Memory स्लोएस्ट है, मतलब धीमी है, धीमी है तो धीमी के लिए आपको जो आपका क्या बोलते हैं एक्सेस टाइप पढ़े थे हम लोगों ने। एक्सेस टाइप अक्सर हमने दो पढ़े हैं, एक सैम पढ़ा था सीक्वेंशियल एक्सेस Memory, दूसरा हमने पढ़ा है रैंडम एक्सेस Memory. तो सैम पर जो काम करता है वो हमारा टैप Memory है, जिसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट हम लोग सेकंड है, तो यही हमारा स्लोएस्ट होगा। अदरवाइज हमने स्पीड के आधार पर हमने देखा था, स्पीड का CPU हमारे पास रजिस्टर्ड है, ये कैश मेमोरी है, ये हमारे पास मेन Memory, सेकेंडरी मेमोरी है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखते सेकेंडरी मेमोरी चला जाता अगर आपके ऑप्शन में, अगर आपके ऑप्शन में मतलब टैप मेमोरी नहीं होता तो उस केस में हमारा हार्ड डिस्क का आंसर आता, क्योंकि हमें पता है देखो कैश मेमोरी स्पीड ज़्यादा है हम और इससे कम स्पीड रैम की होती है, लेकिन हार्ड डिस्क की सबसे कम होती है। क्यों? क्योंकि सीपीयू से जैसे जैसे हम दूर जाएंगे तो हमारी स्पीड कम होगी लेकिन स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ेगी। अगर हम सीपीयू के नज़दीक आएंगे तो हमारी स्टोरेज कैपेसिटी कम होगी, स्पीड इंक्रीज होती चली जाएगी। जैसे हमारे रजिस्टर्ड की स्पीड तो ज़्यादा है लेकिन स्टोरेज कैपेसिटी कम है। वहीं अगर आप सेकेंडरी मेमोरी की बात करें तो सेकेंडरी मेमोरी की स्टोरेज कैपेसिटी ज़्यादा है क्योंकि सीपीयू से दूर है, और स्पीड कम होगी क्योंकि सीपीयू से दूर नजर आ रहा है, जो दूर होगा स्पीड तो कम होनी ही होनी है। 21 भी बता दो, छोटी है लेकिन फास्ट है, ऐसी मेमोरी जो छोटी के साथ साथ फास्ट है, मतलब स्टोरेज कैपेसिटी कम और तेज है, तो ऑप्शन देखोगे तो रजिस्टर निकल के आएगा। क्यों? क्योंकि सीपीयू के नजदीक है तो स्पीड तो ज़्यादा होनी होनी है, और स्पीड ज़्यादा है तो स्टोरेज कैपेसिटी भी कम होगा। ठीक है भाई। अगला है क्वेश्चन नंबर 22, क्या है? Fast access time. Fast access time है मतलब जिसमें डेटा को हम फास्टली एक्सेस कर सकते हैं। अब एक्सेस स्पीड के लिए आप मैग्नेटिक टैप को तो लगाएंगे नहीं, ये भी आप लोग जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर पहला ही करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला ही करेक्ट हो जाएगा।
चलिए 33 तो वैसे हमने बहुत बार अभी एक्सप्लेन किया है, बहुत बार नाम भी लिया है, लेकिन एक बार क्वेश्चन के फॉर्म में देख लेते हैं कि वो कौन सा स्टोरेज है जो बिजली बंद होने के बाद डेटा को बरकरार रखता है। यानी पावर गई डेटा रहेगा, पावर गई डेटा रहना चाहिए। सर परमानेंट Memory जिसे हम नॉन वॉलेटाइल स्टोरेज कहते हैं, कैसे कहते हैं? Non volatile. Primary memory का एग्जाम्पल है, अगर आप बोलेंगे तो हमारा रोम Memory होता है। ऑक्सिलरी Memory नहीं, आपको पता है ऑक्सिलरी के सिमिलर हमने किसको रखा है, हमने सेकेंडरी Memory में ही हमने ऑक्सिलरी Memory को पढ़ा था, तो ऑक्सिलरी Memory नहीं है मतलब सेकेंडरी Memory नहीं है। अब सेकंड अगर आप ऑप्शन के साथ डील करोगे तो पहला ऑप्शन अपने आप नजर आएगा। क्यों? क्योंकि ये प्राइमरी Memory का एग्जाम्पल है। वहाँ की हार्ड डिस्क, डीवीडी और हमारा बीडी, ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल हमारे सेकेंडरी Memory में आते हैं, तो ये सेकेंडरी Memory में इंक्लूड किया जाएगा। रैम इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि रैम मेन Memory के अंदर आता है भाई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कैश मेमोरी किस जनरेशन में आई थी? कैश मेमोरी को किस जनरेशन में इंट्रोड्यूस किया गया था? तो कैश मेमोरी को अगर आप बोलोगे जहां पर हमें बैकअप की मतलब स्पीड की ज़रूरत है, आपको पता है कि कंप्यूटर का जो इन्वेंशन थोड़ी अच्छी मतलब हाई जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से ही माना जाता है, जहां पर कंपाइलर हुए थे, तो कंपाइलर हमारे थर्ड जनरेशन में आए थे जहां पर हाई लेवल लैंग्वेज का यूज़ किया गया था, तो ऑप्शन थर्ड ही करेक्ट हो जाएगा, हमारा थर्ड ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब मैं कुछ क्वेश्चन को छोड़ता हूं। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं 28 वाला, जिससे फिर हम क्वेश्चन को स्किप करेंगे। कुछ क्वेश्चन को स्किप करके कुछ एक आध क्वेश्चन करते हैं। जैसे रैम के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट गलत बताना है, पकड़िए भाई। तो पहला ऑप्शन कह रहा है कि RAM directly access by CPU, CPU के द्वारा रैम को डायरेक्ट एक्सेस किया जाता है, सही बात है। रैम वॉलेटाइल है, ये बात भी सही है। RAM is used to store that is currently process by the CPU, ये बात भी सही है। CPU जिस पर काम कर रहा है वही स्टोर किया जाता है। RAM part of secondary memory का पार्ट है, ये बात गलत है। जो गलत है वही आंसर है, गलत है वही आंसर, यानी option number 4 is the correct answer. Class कहाँ से रुक गई भाई? क्लास कैसे रुक जाएगी? क्लास तो कंटिन्यूस चल रही है भाई, क्लास तो कंटिन्यूस चल रही है, क्लास नहीं रुकेगी। कुछ ही क्वेश्चंस बचे हैं भाई, कुछ क्वेश्चंस बचे हैं। आपको पता है कि हमारे हार्ड डिस्क पर जो डेटा हम स्टोर करते हैं उसे हम ट्रैक में डिवाइड किया और प्रत्येक ट्रैक को हम सेक्टर में डिवाइड करते हैं, प्रत्येक ट्रैक को हम लोग सेक्टर में डिवाइड करते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ से कुछ क्वेश्चन आप लोग करना, कुछ क्वेश्चन आप लोग करना।
ये कंप्रेसर होता है ट्रांसड्यूसर, जो ऑडियो वीडियो इमेज को कोडेक करता है। कोडेक मतलब कंप्रेशन था, आपको बताया भी था, याद होगा। अब देखो ब्लू-रे का स्टोरेज मैंने आपको दोनों बताए थे, डबल लेयर वाला आपको पता है 25 GB का होता है डबल, और HD footage हमारा आपको पता वही रखता है, ठीक है, वही रखता है। 38 करो, 38 करो, क्या है 38? 11 बजे तक चल जाएगी, 11 बजे तक बोला है ना, 11 बजे तक जाएगी क्लास, 5 मिनट वैसे 11 बजे में और मतलब 11 बजे तक जाएगी। क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन देखो, डैश को बैंगनी मतलब पराबैंगनी मतलब अल्ट्रा वॉलेट लाइट है। सर आप बोलोगे ना ऐसी कौन सी Memory है जिसे हम अल्ट्रा वोल्टेज की आवश्यकता होती है पूरे सर्किट की बजाय Memory को लागू किया जाए। सर आपको याद हो तो पी रोम प्रोग्रामेबल था जो इरेज नहीं होता है, उसके बाद ईपी रोम था जिसे हम अल्ट्रा रेज की मदद से क्या कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं। तो ईपी रोम यानी ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ये इलेक्ट्रिकल डबल ईपी रोम है, इसमें नहीं लगाएंगे आप, ईपी रोम लगा दो, ईपी रोम करेक्ट हो जाएगा, ईपी रोम हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा कि नहीं हो पाएगा भाई? इतना तो सीख गए हैं आप, मुझे नहीं लगता इसमें आपको दिक्कत आए, मुझे नहीं लगता आपको यहाँ पर दिक्कत आएगी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है 39, which of the following ROM, यानी इनमें से कौन सी रोम है जो एक हार्ड वायर डिवाइस है जिसमें डेटा और इंस्ट्रक्शन का प्री प्रोग्राम्ड सेट होता है, डेटा और इंस्ट्रक्शन का प्री प्रोग्राम्ड सेट होता है। तो ये तो बिल्कुल ही अलग है, तो M ROM is the correct answer, M ROM पहला ही करेक्ट हो जाएगा।
चलिए, जैसे हमने रैम रोम के संबंध में क्वेश्चन किया था, सेम है हार्ड डिस्क के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा ऑप्शन गलत है। तो हार्ड डिस्क को हम HDD यानी हार्ड डिस्क ड्राइव कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। हार्ड डिस्क मैग्नेटिक स्टोरेज पे काम करता है, बिल्कुल सही बात है। हार्ड डिस्क रिमूवेबल डिस्क है, ये बात भी सही है, लेकिन हार्ड डिस्क ऑप्टिकल नहीं है, क्योंकि ऑप्टिकल में हम लोगों ने तीन पढ़े थे, CD, DVD और BD। तो ये नहीं आएगा, तो गलत होगा ऑप्शन नंबर थर्ड वाला, गलत ही पूछा है, गलत ही पूछा है, तो जो गलत होगा वही आंसर होगा। ठीक है भाई। चलिए इसी प्रकार SSD के बारे में, इसी प्रकार SSD के बारे में ये आप करना सेम। ठीक है, अगर आप ये कर लेते हैं तो USB के संबंध में भी यही है, सिमिलर क्वेश्चन हैं, सिमिलर कंसेप्ट भी बेस्ड। ठीक है, चलिए, और ये तो फैक्ट बेस्ड है भाई, ये तो फैक्ट बेस्ड है, सीधा Memory के ऊपर है। कौन सा है कि हाई स्पीड सर्चिंग की आवश्यकता वाले एप्लीकेशन में निम्नलिखित में से किस कंप्यूटर Memory का उपयोग किया जाता है। यानी हमें एप्लीकेशन में हाई स्पीड सर्चिंग करनी है तो उसके लिए Memory कौन सी यूज होगी? सर CAM memory use होती है, जिसे हम कंटेंट एड्रेसेबल Memory के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, यानी वो कौन सी ग्राफिक कार्ड Memory है जो block write and write per bit को सपोर्ट करती है और उस ग्राफिक कार्ड का परफॉर्मेंस बेहतर बनाती है, यानी सपोर्ट करती है memory block write and write per bits का, और ग्राफिक कार्ड के जो क्या बोलते हैं परफॉर्मेंस है उसे इनहेंस करेगी। तो ग्राफिक कार्ड Memory में अगर आप टाइप देखोगे तो ग्राफिक कार्ड Memory के आपके दो वैलिड टाइप निकल के आएंगे और वहां से हमें मिलेगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी CG RAM memory, synchronous और जी फॉर पता है, देखो S for synchronous, G for आपको पता है क्या है, क्योंकि किसके रिगार्डिंग है ग्राफिक कार्ड, तो जी फॉर आप लगा देंगे और ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, सिमिलर है लेकिन है थोड़ा सा अलग, यानी type of graphic card memory है, ये भी ग्राफिक कार्ड Memory है, ये भी हमारी एक ग्राफिक कार्ड Memory है, लेकिन इसका यूज हम लोग क्यों कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। एक ऐसी ग्राफिक कार्ड Memory जहां डेटा लैच करने के लिए उपयोग किया जाने वाली सामान्य घड़ी पर Memory या फिर ग्राफिक चिप चलती है, तो ये ग्राफिक कार्ड Memory हमारी होती है SDRAM, synchronous, और बाकी आप लगा सकते हैं dynamic random access memory, option number 4। बाकी इसके अलावा एक BRAM memory भी है। BRAM memory क्या करती है सर? BRAM memory एक बफर Memory की तरह काम करती है, जो कि हमारे बोला जाए, अगर बफर Memory बोला जाए तो किसके बीच में सर? कंप्यूटर की डिस्प्ले के बीच में। डिस्प्ले के बीच में मतलब हमारे मॉनिटर के बीच में जो काम करती है, मॉनिटर के बीच में, तो हमारा वीडियो रैम होता है। तो ऑप्शन ये क्लियर है, ठीक है। चलिए लास्ट कंसेप्ट है Memory यूनिट, ये बचा है लास्ट भाई, ठीक है। इसी के साथ हम समाप्त कर देंगे सेशन को। लेकिन Memory यूनिट में सबसे इंपॉर्टेंट ये टेबल, अगर ये टेबल समझ में आ गई तो कन्वर्जन कम आता है, लेकिन पूछा ये जाता है कि इनमें से कौन सी Memory यूनिट ज़्यादा बड़ी है, छोटी बड़ी है, स्टोरेज कितने कितने के बराबर है, ये ज़्यादा पूछा जाता है। तो पहले पढ़ो bit, nibble, byte, kilobyte, mega, giga, tera, tera के बाद पेटा, हेक्सा, जेटा, ऐसे चलते चले जाते हैं ना सेम भाई। तो अगर मैं आपको बोलूं तो एक निबल बराबर कितना होता है सर? 4 बिट्स होता है। एक बाइट बराबर 8 बिट्स होता है, और एक केबी बराबर 1024, जिसे हम 2 की पावर 10 भी बोलते हैं। तो यही काम हो जाएगा हमारा। चलिए पहला क्वेश्चन है भाई, पहला क्वेश्चन Memory यूनिट का, यानी निम्नलिखित में से कौन सी Memory यूनिट का साइज बड़ा है? तो देखो ये टीबी है, ये जीबी है, ये केबी है, एमबी है, कौन सा बड़ा है sir? TB is the, TB बड़ा होगा ना, टीबी हमारा बड़ा हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन सबसे कॉमन है Memory यूनिट के अंदर, सबसे ज्यादा पूछा जाता है भाई, ठीक है। अब अगर आपको पहला क्वेश्चन समझ में आ गया तो दूसरा क्वेश्चन कर दो। इसमें कुछ नहीं है, Memory यूनिट को आपको आरोही क्रम में लगाना है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग समझते हो, बढ़ते क्रम में, पहले छोटी Memory, फिर बड़ी, फिर बड़ी, फिर बड़ी, चलते चले जाओ। तो छोटी कौन सी, बिट है या वाइट है? तो वाइट वाला, यानी ऑप्शन नंबर पहला हट जाएगा। तो बताओ भाई, देखो बिट, बिट से बड़ा बाइट, बाइट से केबी, केबी से एमबी, एमबी से जीबी, जीबी आएगा तो यहाँ पर टीबी है, तो ये ऑप्शन हट जाएगा, तो ये ऑप्शन हट ही गया। तो वाइट है केबी, देखो जीबी नहीं आएगा, ये ऑप्शन भी हट गया। एमबी जीबी टीबी, यानी option number second is the correct answer. Second का सेक्शन सेकंड, थोड़ा सा ऑप्शन अगर लीक कर दिया ना तो ऑप्शन इधर उधर हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 4 बताओ, क्वेश्चन नंबर 4 बताओ। 4 क्या है कि इक्विवेलेंट बताना है आपको। इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट क्या है, यानी 4 निबल। अब 4 निबल, एक निबल बराबर कितना होता है पहले ये पता होना जरूरी, तभी तो चार्ट निकाल पाओगे। एक निबल बराबर होता है सर 8, 8 बिट्स होता है। 1 बराबर 8 है, यानी 4 बराबर 8 चौक 32, सॉरी 4 8 8 चौक 32, हाँ 32 बिट, लेकिन 32 बिट ऑप्शन में ही नहीं है। अच्छा, एक निबल बराबर 8 बिट्स नहीं होता भाई, 4 बिट्स होता है, सॉरी। एक निबल बराबर 4 होता है, एक निबल बराबर 4 बिट्स होता है, ठीक है। तो 1 बराबर 4 है तो 4 बराबर 4 चौक 16, यानी 16 बिट्स होगा। तो option number third is the correct answer. अब यहां पर देखो 2 बाइट बराबर कितने नंबर ऑफ बिट्स होते हैं, तो एक बाइट बराबर बताओ पहले सर, एक बाइट बराबर होता है हमारे पास 8 बिट्स। अब 2 का पूछा है भाई, तो 2 का परो सर 16 होगा, तो 16 is the first is the correct answer. कुछ नहीं करना इसमें, सिमिलर क्वेश्चन हो जाएंगे भाई, ठीक है। अब काफी लोग कहेंगे सर ये क्वेश्चन तो आपने बताया नहीं। देखो C1 का साइज है 4000, कितना है 4096 MB है, और C2 का साइज है हमारे पास 4 GB। तो जो 4096 MB है वो उसे हम 4 GB भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि 1 GB बराबर 1 GB बराबर होता है 1024 MB। तो अगर आप 1024 में 4 बार मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा। तो C1 भी 4 GB है और C2 भी 4 GB है, तो इनकी जो कैपेसिटी है वो बिल्कुल समान है, इनकी कैपेसिटी है वो बिल्कुल समान है। यानी 1 रुपए को या मैं 100 पैसे लिखूँ, 1 रुपए को, बात बराबर है ना, उनकी कैपेसिटी समान होगी। चलिए ये जो क्वेश्चंस लिखा है ना ये पावर में है। कैसे पावर में? यानी ये 2 की पावर 6 है, ये 2 की पावर 30 है, ये 2 की पावर 16 है, ये 2 की पावर 36, ऐसे लिखे हैं। तो इसे ध्यान रखना थोड़ा सा, पावर में वैल्यू है।
यहां पर पूछा है कि 64 MB बराबर क्या होता है। तो पहले 1 MB बराबर क्या होता है सर? 1 MB बराबर होता है, MB से छोटा क्या होता है सर? KB। तो 2 की पावर 10 KB होगा। अब KB में कौन कौन से ऑप्शन है सर? KB में 16 है, ठीक है, KB में 16 है। चलिए भाई अब देखो 64 है यानी 1 बराबर 2 की पावर 10 है, तो 64 कितना होगा सर? ये 2 की पावर 6 होता है, 2 की पावर 6 यानी 2 की पावर 6 मल्टीप्लाई 2 की पावर 10, ये KB में आ जाएगा, ठीक है। तो 2 की पावर हमारा 16 KB बराबर हो जाएगा। अब हमारे ऑप्शन में 2 की पावर 16 KB दिया है तो ऑप्शन सेकंड होगा। अगर आप ऐसे नहीं करते तो और डाउन चले जाते। कैसे? यहाँ पर हमें KB में वैल्यू मिली है, हमें एक KB बराबर पता है वाइट होता है, एक KB बराबर वाइट होता है। तो ये जो वैल्यू थी, ये जो हमारे पास वैल्यू आई है, ये वैल्यू हमारी ऐसे भी हो सकती थी कि 2 की पावर 20 और हमारे पास वाइट हो सकता था, तो 2 की पावर 20 यानी 2 की पावर 26 वाइट होगा। वाइट में 2 की पावर 26 है ही नहीं ऑप्शन में, तो उसके साथ आप लोग नहीं जा सकते। 2 की पावर 36 है तो 2 की पावर 16 दिया है, इसे थोड़ा सही कर लेना आप लोग जब आप करो, नहीं तो पीडीएफ में फिर आप गलत बोलोगे सर आपने गलत दे दिया, ठीक है। चलिए चलिए लास्ट क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन नंबर 13 बता दो और एंड कर दो। 13 बता दो, एंड कर दो। क्या है? कंप्यूटर सिस्टम में Memory का यूनिट नहीं है। Memory यूनिट में आपने कौन सी नहीं पढ़ी, क्विकली बता दो। Memory यूनिट में आपने कौन सी नहीं पढ़ी है? गीगाबाइट सर बिल्कुल पढ़ी है, बाइट्स बिल्कुल पढ़ी है, मेगाबाइट बिल्कुल पढ़ी है, हर्ट्ज पढ़ी है सर नहीं। क्यों? क्योंकि ये हर्ट्ज जो है सर सीपीयू की स्पीड है, सीपीयू की मेजरमेंट स्पीड है भाई, ठीक है। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी मैंने आपको दिए हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी इस लगभग दो ही हैं। एक चीज याद रखना, जब कलर मोड की बात आए, कलर मोड की, तो उसे भी याद रख। जैसे ये क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्रिंटिंग प्रकार के प्राइमरी कलर को सीट पर छोटे छोटे डॉट के पैटर्न में प्रिंटेड किया जाता है, जिसे एक ठोस कलर के रूप में जाना जाता है, जो कई और कलरों का भ्रम पैदा करता है, जो कई और कलरों का क्या करता है, सब भ्रम पैदा करता है। तो अगर आप कलर मोड के बारे में नॉलेज रखते हैं तो वहीं से काम हो जाता है। कलर मोड पढ़े आपने दो हैं, एक तो RGB colour mode पढ़ा है जिसका संबंध मॉनिटर से होता है, किससे? मॉनिटर, सॉफ्ट इमेज से। एक पढ़ा है आपने CMYK, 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 जिसे हमने प्रिंटर से रिलेटेड बात करी थी, प्रिंटर के अगर कलर मोड की बात करें तब हमने देखा था भाई, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा आज का महा रिवीजन का सेशन, सेशन नंबर 4। इसका पीडीएफ अभी विदिन यानी 11 बज गए, लगभग 11:15 बजे तक आपके उस लिंक में अपलोड हो जाएगा जो लिंक आपको प्रोवाइड करी है। अगर किसी को वो लिंक पहले से मिल गया तो उसी लिंक में सारे पीडीएफ आएंगे, हर क्लास का इंडिविजुअल पीडीएफ नहीं मिलेगा, तो उसी लिंक में फॉलो करिएगा, सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। दूसरी बात, अगर किसी को लिंक नहीं मिला है पीडीएफ का तो आप भाई मुझे मैसेज कर देना कि सर हमें पीडीएफ का लिंक दे दो, हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। कल होगा कंप्यूटर का लास्ट सेशन जिसमें हम software, operating system, Windows, Linux की बात करेंगे। ये सेशन थोड़ा सा कम ही होगा, यानी हो सकता है एक घंटा तो नहीं, कम से कम 2 आवर्स से भी कम जाएगा, 2 घंटे से भी कम जाएगा कल का सेशन। कल के सेशन होने के बाद यानी कल हमारा 26 है, परसों 27 है, मैथ्स रीजनिंग करेंगे और 28 को महा रिवीजन करेंगे। 29 को आप, वैसे हमारा पेपर 30 से स्टार्ट है लेकिन 29 को मैं आपको ऑफ रखूंगा, मतलब आप करना एक दिन पहले ही ब्रह्मास्त्र हम लोग कर देंगे, ठीक है, एक दिन पहले ही हम लोग ब्रह्मास्त्र कर लेंगे। बाकी सेशन अच्छा लगा है तो आपको पता है लाइक करना है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना है। सुबह का जो सेशन होगा हमारा मैथ्स रीजनिंग का, उसका अपडेट आपको सुबह मिल जाएगा। वैसे 50-50 चांस है, हो सकता है क्लास हो और चांस है कि ना हो, क्योंकि आज थोड़ा सा सुबह 4 बजे से मैं कंटिन्यूस लगाऊँ, कंटिन्यूस, ऐसा नहीं है कि मैं ऑफिस ही आया हूँ लेट, ऑफिस आया था लेकिन घर पे ऑलरेडी काम था तो मैं सीधा, ऐसा नहीं कोई अदर काम है भाई, अकेला रहता हूँ तो मेरे पास आपके वर्क के अलावा दूसरा काम नहीं होता है। कभी कभी बीच में कहीं मार्केट का काम पड़ जाता है लेकिन कोई ऐसा काम नहीं होता, मैं तो 24 वाला हूँ भाई, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हैं और बाकी देखेंगे भाई, सुबह जैसे शेड्यूल बनाओ तो हम क्लास कर लेंगे, अदरवाइज सेट करेंगे कुछ बैठ के भाई, टेंशन ना ले आप, ठीक है। क्योंकि रीजनिंग बची है और मैथ्स के कुछ क्वेश्चन और देने हैं मुझे प्रैक्टिस के लिए, तो उन्हें भी आप लोग डील कर लेना, ठीक है। 29 ही रखा, नहीं 29 को ही रखना, वो देख लेंगे भाई। पहले हमारे जो महा रिवीजन के सेशन है उसे फिनिश कर लेते हैं, एक दिन पहले करा देना सर। हाँ, ब्रह्मा से एक दिन पहले कराऊंगा, उस रात थोड़ी दिक्कत आती है स्टूडेंट को, तो इस बार चांस बन गया है एक दिन पहले का, तो एक दिन पहले कर लो ज़्यादा बेहतर है। तो एक दिन पहला आपका 20, क्योंकि मेरा शेड्यूल है, शेड्यूल को मैं फॉलो कर रहा हूँ। इस बार बहुत कम ब्रेक हुआ है, मतलब इस बार छुट्टी तो बहुत ली है मैंने, बट आपकी छुट्टी नहीं करी मैंने इस बार, क्योंकि क्लास इस प्रकार से मैनेज करी थी कि आपकी एक भी छुट्टी नहीं हो पाई थी।
चलिए तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में। जो हमारा टाइम है सुबह 8 बजे हुआ तो उसका स्टेटस टेलीग्राम पर लिंक मिल जाएगा, अदरवाइज़ कल शाम को 8 बजे तो हम लोग करेंगे। कल हमें मॉक टेस्ट नंबर 7 भी मिलना है, उसका सॉल्यूशन भी मिलेगा। तो सॉल्यूशन मैं रिकॉर्डेड दे रहा हूँ अभी प्रेजेंट में, क्योंकि आप लाइव में प्रस्तुत नहीं हो पा रहे क्योंकि जॉब है, बहुत सारे रीजन्स है, हो जाते हैं कभी कभी, तो इसीलिए अब वही रियल मानोगे ना तो मॉक टेस्ट का सॉल्यूशन लगभग 1 से 1.25 घंटे का होता है, और उस सॉल्यूशन को रिकॉर्ड करने के लिए मिनिमम मेरे पास तैयार होना, उसको एडिट करना, अपलोड करना 2 घंटे से ज़्यादा का समय लग जाता है। भाई मुझे तो समय बचाना है, मैं तो उसको लाइव ही करा दूं, लेकिन आप लोग आ नहीं पाएंगे, इसीलिए मैं रिकॉर्डेड दे देता हूं। तो भाई जिसको आना है तब आ जाइएगा, देख लीजिएगा। ये आप ये मत सोचना सर पहले क्यों दे रहे हैं, नहीं मैं रिकॉर्ड करता हूँ वही तुरंत ही सारे, ठीक है, टेंशन ना है। हाँ 28 को ही होगा, 28 को करेंगे, बाकी फिर 27 को हम लोग डिसाइड कर लेंगे, आप जैसा बोलेंगे वैसा कर लेंगे, कुछ चीज़ें आपके लिए आप जैसे बताएंगे वैसे चलेंगे। बाकी कोई सलाह या फिर कोई राय हो तो आप लोग ज़रूर भेजना। बाकी फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया, राधे।